नमस्कार, स्वागत है आप सभी का AVVS CLASSES के physics सीरीज में। तो अभी आपको पता है कि चैप्टर नंबर 1 class 12th का चल रहा है, जिसका नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक जो कि ये आपके सामने दिख रहा है, इसी के हम, अ, लेक्चर नंबर 3 को कवर करने वाले हैं। इससे पहले मैंने लेक्चर नंबर 1 और 2 जो कवर किया था, वहाँ पे आपको समझाया था कि इलेक्ट्रिक फोर्स क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की डेफिनेशन बताई थी। उसी के साथ में मैंने चार्ज डेंसिटीज बताई थी, क्या क्या चार्ज डेंसिटीज हो सकती है, लीनियर, सरफेस और वॉल्यूम। और उसके बाद हमने जो सेकंड पार्ट कवर किया था उसमें हमने डिस्कस किया था कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, एंड हमने अलग अलग पोजीशन पर इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड किया था। तो आते हैं अब इस वाले लेक्चर पे, जहाँ पे हमें बात करनी है कि ये जो लेक्चर नंबर 3 है, यानी कि potential को हम इस लेक्चर में कवर करने वाले हैं। स्टैटिक का मैंने जनरल मीनिंग बता दिया था, particle at rest and electro का मीनिंग बताया था यहाँ पे चार्ज। तो चार्ज अगर रेस्ट पर है तो हम उसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर रखते हैं। क्या क्या इस लेक्चर के अंदर पढ़ने वाले हैं, तो ये मैं एक फटाफट से, अ, क्विक रिवीजन आपका करवा देता हूँ, क्योंकि एक बार मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था कि हम थर्ड लेक्चर में क्या क्या कवर करने वाले हैं, तो आपको वहाँ से तो थोड़ा बहुत आइडिया होगा कि थर्ड लेक्चर में क्या क्या हम आज कवर करेंगे। लेकिन फिर भी हम सबसे पहले शुरुआत जो है वो, अ, आज के वीडियो में क्या क्या टॉपिक्स रहने वाले हैं उससे करेंगे। तो electrostatic potential and Gauss theorem इसमें कंबाइंड रूप से रहने वाला है। Gauss theorem पहले मुझे, अ, लेना चाहिए था, अब यहाँ पे बाद में क्यों ले रहे हैं उसके पीछे एक रीज़न है, तो वो आपको इसी वीडियो में समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे linear integral of electric field. तो इलेक्ट्रिक फील्ड के लीनियर इंटीग्रल यानी कि ये रेखीय समाकलन की बात करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे electric potential and potential difference, दोनों में क्या अंतर है, Electric potential क्या होता है, potential डिफरेंस क्या होता है। उसके बाद देखेंगे electric potential due to single point charge, एक पॉइंट चार्ज की वजह से जो Electric potential होगा वो कितना होगा। उसके बाद electric potential due to a group of charge, जैसे हमने देखा था, अ, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल पिछले वीडियो में, वहां पर कई सारे चार्ज थे, तो सिस्टम ऑफ चार्ज की वजह से जब हमने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला था तो हमने उसकी पर्टिकुलर डायरेक्शन भी देखी थी। तो यहाँ पे Electric potential जब हम निकालेंगे ग्रुप ऑफ चार्ज की वजह से, तो हम डायरेक्शन देखेंगे कि नहीं देखेंगे ये हम इसी लेक्चर में पता करेंगे, और किस कितना होगा ग्रुप ऑफ चार्ज की वजह से Electric potential वो भी यहाँ से आपको पता चल जाएगा। उसके बाद आएगा electric potential due to electric dipole. Dipole मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था, अगर वो आपने नहीं देखा है तो जरूर देख लीजिएगा। तो डाइपोल की वजह से Electric potential कितना होगा ये हम देखेंगे। उसके बाद electric potential surface and their properties, तो इक्विपोटेंशियल सरफेस यहाँ पे क्या होती है ये हम समझेंगे। इक्विपोटेंशियल, इक्विपोटेंशियल नाम से पता चल रहा है, इक्वी मीन्स होता है इक्वल, यानी कि कंटिन्यूअस, एक जैसी। तो इक्विपोटेंशियल का मीनिंग आप इसी लेक्चर में समझेंगे क्या होता है, उसकी डेफिनेशन क्या होगी और उसकी प्रॉपर्टीज भी साथ में हम देखेंगे। फिर आता है Electrostatic potential एनर्जी। तो एक potential एनर्जी, एनर्जी जो है उसके कई सारे टाइप्स हो सकते हैं, जिसमें से एक टाइप है इलेक्ट्रो, Electrostatic potential एनर्जी। तो उसका, अ, क्या रोल है, अ, इलेक्ट्रिसिटी के अंदर या इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर, वो हम समझेंगे। और साथ ही साथ उसकी, अ, वैल्यू अगर हमें फाइंड करनी होगी कभी भी तो हम किस तरीके से उसकी वैल्यू फाइंड करेंगे ये भी हम इस लेक्चर में जानेंगे। उसके बाद बात करेंगे area vector क्या होता है, तो area vector, solid angle, electric flux, फिर Gauss theorem. Electric flux पढ़ने के बाद area vector के बाद Electric flux पढ़ते हैं और उसके बाद हम पढ़ेंगे Gauss theorem एंड उसका जो प्रूफ है वो भी हम देखेंगे। फिर आ जाएगा Coulomb's law from Gauss theorem. Gauss theorem की हेल्प से कूलम्ब लॉ को हम किस तरीके से प्रूव करेंगे। कूलम्ब्स लॉ मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था, जिसमें हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को कवर किया था, तो वो कूलम्ब्स लॉ था। तो वहाँ पे हमने देखा था कि फोर्स जो होता है वो चार्ज के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और उसके बीच की जो डिस्टेंस होती है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में समझा दिया था। फिर उसके बाद देखेंगे क्या क्या एप्लीकेशंस हैं गॉस की, तो इन एप्लीकेशंस को भी हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा आज के लेक्चर में पूरा, अ, पोर्शन रहने वाला है। वन बाय वन हर टॉपिक को कवर करेंगे। लेक्चर अगर लंबा हो जाए तो आप, अ, 1.5 या फिर 1.25, अ, स्पीड करके इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले हम बात करेंगे Electric फील्ड। आपको मैंने बता दिया था Electric फील्ड के लिए आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, वहां पे मैंने आपको बताई थी उसकी डेफिनेशन, साथ ही उसकी कुछ properties. Electric line of force भी हमने डिस्कस कर लिया था। तो इसके बाद हम आते हैं इलेक्ट्रिक, अ, फील्ड के लिए। अगर हम देखेंगे Electric फील्ड का जो लाइन इंटीग्रल होता है वो क्या होता है, ठीक है। इसी के साथ में work done by electric field. तो लाइन इंटीग्रल जब हम निकालते हैं Electric फील्ड का तो वो वर्क डन के इक्वल होता है, ये आप ध्यान रखेंगे। ये एक हेडिंग जो मैंने यहाँ पे लिखी है उसी से आपको थोड़ा सा आइडिया लग जा रहा होगा कि ये एक ही है। अगर हम Electric फील्ड का लाइन इंटीग्रल ले रहे हैं तो वो वर्क डन के ही इक्वल होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये एक थ्री डी मैंने, अ, प्लेन लिया है। तो यहाँ पे, अ, इस सिस्टम में ये हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस और ये हो गया जेड एक्सिस। तो यहाँ पर ये इसका ओरिजिन है zero comma zero comma zero, right. A और बी यहाँ से इसमें जो चार्ज है वो क्या हो रहा है, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जा रहा है। तो चार्ज को जब हम एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेके जाते हैं तो वो जो पाथ ट्रेवल करता है वो क्या होता है, एक लीनियर पाथ होता है। तो जब हम चार्ज को लेके जा रहे हैं तो उसमें चार्ज के चारों ओर आपको पता है कि एक फील्ड होता है, एक रीजन होता है जिसको हम बोलते हैं Electric फील्ड। तो उसका Electric फील्ड भी क्या करेगा, उसके साथ साथ उसके चारों ओर चलता रहेगा। तो एक चार्ज को उठा के अगर दूसरी जगह लेके जाओगे, यानी कि कुछ ना कुछ आपको वर्क डन करना पड़ेगा। तो वो जो वर्क डन होता है वो negative linear integral of electric field के इक्वल होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं negative line integral of electric field represent the work done by the electric field on a unit positive charge by moving it from one point to another point. एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर अगर हम किसी, अ, पॉइंट चार्ज को लेके जा रहे हैं, पॉजिटिव पॉइंट चार्ज को, तो उसका जो लीनियर इंटीग्रल है Electric फील्ड का वो उसके वर्क डन के इक्वल होगा, ठीक है। तो W is equal to कितना होगा, माइनस, माइनस साइन क्या शो कर रहा है कि वो अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक है, केवल डायरेक्शन को शो कर रहा है। So minus E dot D L, E vector dot D L, so ये वेक्टर है तो इसको हम ये भी लिख सकते हैं और W is equal to E D L cos theta, line integral with minus sign E D L cos theta. तो ये क्या आ रहा है, डॉट प्रोडक्ट आ रहा है, इसको हम बोलते हैं scalar product of vectors. Okay, यहाँ पर क्यू नॉट जो है वो टेस्ट चार्ज मान सकते हैं हम, जो कि किसमें रखा हुआ है, एक Electric फील्ड में रखा हुआ है। एंड साथ ही साथ यहाँ पे फोर्स जो होता है वो कितना होता है, F is equal to Q naught E, जो कि किस पर एक्ट करेगा, टेस्ट चार्ज पर एक्ट करेगा due to source of charge plus Q. तो इस प्लस क्यू चार्ज की वजह से इस पॉजिटिव टेस्ट चार्ज पर एक फोर्स अप्लाई होगा जो कि होगा one upon four pi epsilon naught Q one Q naught या Q Q naught upon R square. So it is radially outward. इसकी डायरेक्शन आप देख पा रहे होंगे कि ये रेडियली आउटवर्ड है। रेडियली आउटवर्ड का मतलब होता है कि यहाँ से इसकी रेडियस देखेंगे और इससे बाहर की तरफ इसकी डायरेक्शन होगी, ठीक है, बाहर की तरफ इसकी डायरेक्शन होगी। तो radially outward and tends to accelerate the test charge. To prevent this acceleration, equal and opposite force minus Q naught E has to be applied on the test charge. तो इसको इक्वल, इसको प्रिटेंड करने के लिए, इसको रोकने के लिए क्या करते हैं, एक अपोजिट फोर्स लगाना पड़ेगा इसी, इसकी अपोजिट डायरेक्शन में, जिसकी वजह से वो क्या रहे, स्टेबल रहे, इक्विलिब्रियम में रहे, ठीक है। तो total work done by the electric field on the test charge is moving it from A to B in the electric field कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा D W is equal to line integral with minus sign E vector dot D L vector is equal to Q Q naught upon four pi epsilon naught one upon R B minus one upon R A, ठीक है। ये टोटल वर्क डन यहाँ पे निकल के आ जाएगा। तो इस फॉर्मूले को आप नोट कर सकते हैं, ये वर्क डन का फॉर्मूला है, नोट कर लीजिएगा इसको। तो लाइन इंटीग्रल जो होता है Electric फील्ड का वो वर्क डन के इक्वल होता है, ये आपको कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है। इससे बेस्ड काफी क्वेश्चंस आते हैं, जब भी आपको न्यूमेरिकल भी अगर ऐसा कुछ पूछा गया है तो आपको Electric फील्ड गिवन है, तो with respect to linear, with respect to उसके लाइन के रेस्पेक्ट में या फिर उसकी लेंथ के रेस्पेक्ट में जब हम उसको इंटीग्रेट करेंगे, so we will get work done. Okay, now यहाँ पे आप देखिएगा ये फॉर्मूला अभी हमने जस्ट देखा था, T W is equal to Q Q naught upon four pi epsilon naught one upon R B minus one upon R A. Important formula है, इसको नोट कर लेंगे। इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स जो कि आपको नोट कर लेने चाहिए। पहला है यहाँ पे, the equation shows that the work done in moving a test charge Q naught from point A to another point B along any path A B in an electric field due to plus Q charge depends only on the position of these two point. ये केवल और केवल इन दोनों पॉइंट्स की पोजीशन पर डिपेंड करता है and independent of actual path. इसके जो पाथ है, कौन सा पाथ वो ले रहा है, कौन सा पाथ वो ट्रेवल कर रहा है, सर्कुलर पाथ है या फिर लीनियर पाथ है या फिर पैराबोलिक पाथ है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इससे क्या होता है, वो इंडिपेंडेंट होता है। तो इंडिपेंडेंट होता है इसके पाथ से, ठीक है। ए से बी तक वो कौन सा पाथ चूज कर रहा है, इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, ठीक है, कोई सा ही पाथ वो चूज कर सकता है।
सेकेंड यहाँ पे that is line integral of electric field is path independent, जैसा कि मैंने अभी बताया था। एंड इसका मतलब ये है कि Electric फील्ड जो होता है वो कंजर्वेटिव, कंजर्वेटिव फील्ड होता है। तो कंजर्वेटिव फील्ड वो होते हैं, कंजर्वेटिव वो, uh, वैल्यूज होती हैं जो कि पाथ इंडिपेंडेंट होती हैं। जितने भी पाथ इंडिपेंडेंट वैल्यू हैं वो कंजर्वेटिव होंगी। सो इसीलिए Electric फील्ड भी क्या है यहाँ पे एक कंजर्वेटिव है, कंजर्वेटिव फील्ड है। तो ये नोट कर लेंगे किसकी वजह से, क्योंकि ये इसका जो लाइन इंटीग्रल होता है वो पाथ इंडिपेंडेंट होता है। एंड, uh, फोर्थ पॉइंट यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, line integral of electric field over a closed path is zero. किसी भी क्लोज पाथ का लाइन इंटीग्रल अगर हम देखेंगे तो वो जीरो होगा, क्योंकि अगर आप वहाँ पे लिमिट अप्लाई करते हो ई डॉट डी एल, यहाँ पे अगर लिमिट अप्लाई करोगे तो कहाँ से कहाँ तक जाएगा, तो ये घूम घाम के अगर वहीं पे आ रहा है लौट के इस तरीके से, तो कोई भी डिस्प्लेसमेंट हुआ ही नहीं उसका, ठीक है। ये एक तरीके के डिस्प्लेसमेंट ही है डी एल, तो इसीलिए इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है, कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ए और बी दोनों सेम होंगे, point A and point B both are same, this means कि इसकी वैल्यू कितनी निकल के आएगी, जीरो निकल के आएगी। So line integral of only static electric field is independent of the path followed. However, line integral of the field due to the moving charge is not independent of the path because the field varies with time. ठीक है, जबकि integral of field due to moving charge, अगर कोई चार्ज मूव कर रहा है तो उसकी, उसका जो, अ, Electric फील्ड का इंटीग्रल होगा उसकी वजह से लाइन इंटीग्रल जो होगा Electric फील्ड का वो पाथ इंडिपेंडेंट नहीं होगा, वो पाथ पर डिपेंड करेगा, क्योंकि उसमें क्या करेगा, फील्ड वेरी करेगा। अगर कोई चार्ज मूव कर रहा है, देखो स्टेबल है, अगर एक जगह स्थिर है चार्ज तो उसमें क्या होता है कि Electric फील्ड वेरी नहीं कर रहा है। जब चार्ज मूव करेगा तो उसके साथ में Electric फील्ड भी वेरी करेगा, उसके साथ में Electric फील्ड भी चलेगा, जिस वजह से वो पाथ पर डिपेंड करने लगेगा, तब उसका लाइन इंटीग्रल जो होगा वो पाथ इंडिपेंडेंट नहीं होगा। This situation is valid only for rest charge. तो हम अभी क्या पढ़ रहे हैं, Electrostatic पढ़ रहे हैं। Electrostatic में चार्ज किसमें होता है, रेस्ट पे ही होता है। इसीलिए हमने कहा कि चार्ज अगर रेस्ट पर है तो उसके द्वारा जो Electric फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है उसका लाइन इंटीग्रल जो होता है वो किसके इक्वल होता है, वर्क डन के इक्वल होता है। तो अगर क्लोज्ड पाथ है तो वो जीरो होगा और पाथ इंडिपेंडेंट होगा अगर रेस्ट पर है तो। रेस्ट पर नहीं है तो वो पाथ पर डिपेंड करेगा, ठीक है। नेक्स्ट, Electric potential क्या होता है, तो potential जैसा कि हमने देखा था, potential का मतलब जैसे अगर आप अगर एनर्जी की बात करें तो बेसिकली जब हम potential की बात करते हैं तो एक तरीके से उसकी एनर्जी के साथ में रिलेट करके देखते हैं। तो हम यहाँ पे भी एनर्जी के साथ में उसके वर्क डन के साथ में रिलेट करके देखेंगे। तो potential क्या है, एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जहाँ पे हम फ्लो ऑफ चार्ज को डिटरमाइन करते हैं जितना एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर हो रहा है। तो एक बॉडी से दूसरी बॉडी में चार्ज जो फ्लो कर रहा है उसकी, उसका जो मेजरमेंट है, उसकी जो डिटर्मिनेशन है वो क्या है, एक एक Electric Potential है, ठीक है। तो we can say electric potential is a physical quantity which determine the flow of charge from one body to another body, and it is a physical quantity that determine the degree of electrification of body. तो बॉडी के इलेक्ट्रिफिकेशन की डिग्री को डिटरमाइन करने वाली जो फिजिकल क्वांटिटी होती है वो होती है Electric Potential. ओके, इसी के साथ में electric potential at a point in a electric field is defined as the work done in moving a unit positive charge from infinity to that point against the electric force, electrostatic force, irrespective of the path followed. तो किसी भी एक चार्ज को, मान लीजिए ये एक चार्ज रखा हुआ है Q, इसके चारों ओर कुछ एक फील्ड है इसका, सपोज ये एक फील्ड है इसका, तो इनफाइनाइट से अगर हम किसी चार्ज Q नॉट को अंदर लेके आते हैं, इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर लेके आते हैं, ठीक है, या इस चार्ज के नजदीक लेके आते हैं जहां तक इलेक्ट्रिक फील्ड इसका है, तो वहां पे हम जब इस चार्ज को लेके आ रहे हैं, जैसा कि मैंने अभी बताया था आपको कि इस पे एक इलेक्ट्रिक फोर्स वर्क करेगा, Electrostatic फोर्स वर्क करेगा, जो कि इसको धकेलेगा पीछे की तरफ, लेकिन हमें लेके आना है इसकी तरफ, ठीक है। तो इसकी तरफ जब हम लेके आएंगे पॉजिटिव चार्ज को, टेस्ट चार्ज को इसकी तरफ लेके आएंगे, तो हमें एक कार्य करना पड़ेगा, एक वर्क डन करना पड़ेगा। वो जो वर्क डन है जो हम अप्लाई कर रहे हैं किस पर, टेस्ट चार्ज पर, अगेंस्ट Electrostatic फोर्स, उसी वर्क डन की जो मेजरमेंट है वो Electric Potential के इक्वल होती है। फ्रॉम द इनफाइनाइट, अगर हम किसी चार्ज को इनफाइनाइट से कहां लेके आ रहे हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर लेके आ रहे हैं, तो हमें Electrostatic फोर्स के अगेंस्ट कुछ वर्क करना पड़ता है। उस वर्क डन को हम क्या कहते हैं, Electric Potential कहते हैं। तो इसको अगर हम समझना है, समझ, समझेंगे तो अभी जस्ट हमने देखा था line integral of electric field is equal to the work done, और हमने देखा कि ये जो फॉर्मूला था वो था Q Q naught upon four pi epsilon naught into one upon R B minus one upon R A. अब यहां से अगर हम देखेंगे दोनों को डिवाइड करते हैं क्यू नॉट से, तो क्यू नॉट से अगर हमने डिवाइड किया तो W A B upon Q naught is equal to हो गया Q upon four pi epsilon naught R one upon R A R B minus one upon R A. तो ये जो फॉर्मूला निकल के आया है ये potential के लिए, Electric Potential के लिए फॉर्मूला निकल के आया है, या हम यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं W infinity to B. Infinity to B का मतलब हो गया कि इंफिनिटी से हम बी पे लेके आ रहे हैं, ठीक है, कहां से, इंफिनिटी से बी पर लेके आ रहे हैं, यानी कि बी पोजीशन पर लेके आ रहे हैं, तो वो उसकी लोकेशन को शो कर रहा है। सपोज यहां पर बी है, यहां पर ए है, ठीक है। तो इस पॉइंट तक जितना भी लाने में जितना भी हमें वर्क डन करना पड़ा वो उसका क्या होगा, Electric Potential होगा, राइट। तो हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं V is equal to W infinity to B upon Q naught, और we can say Q upon 4 pi epsilon naught R which is equal to V। तो ऐसा ही यूनिट अगर हम बात करें Electric Potential की तो वो क्या होती है, वोल्ट होती है, या फिर जूल पर कुलम या न्यूटन मीटर पर कुलम, ये इसकी यूनिट होती है। ठीक है, क्या यूनिट होती है, यूनिट से एक बार नोट कर लेंगे। Electric Potential की यूनिट या तो आप वोल्ट लिख लो या फिर हम इसी को लिख सकते हैं जूल पर कुलम, क्योंकि W अपॉन क्यू है। ठीक है, W जूल वर्क डन की यूनिट होती है joule, and upon Q coulomb किसकी यूनिट होती है, चार्ज की यूनिट होती है। या फिर हम इसको लिख सकते हैं न्यूटन मीटर पर कुलम, क्योंकि W इज इक्वल होता है, फोर्स इज इक्वल होता है, वर्क डन इज इक्वल होता है force into displacement upon Q। तो फोर्स की यूनिट होती है न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट की यूनिट होती है मीटर, एंड चार्ज की यूनिट होती है कुलम। तो आप इनमें से कोई भी यूनिट यूज कर सकते हैं। बेसिकली हम वोल्ट ही यूज करते हैं, तो आपको पता होगा कि वोल्ट एक सिंगल क्वांटिटी है, तो हम बोलेंगे वोल्ट। जूल पर कुलम दो यूनिट आ रही है इसमें, न्यूटन मीटर पर कुलम तीन यूनिट आ रही है। तो आप एक सिंपल यूनिट याद रखिएगा इसकी, वोल्ट। ओके, कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि एमसीक्यूज गिवन होंगे, which is not the unit of Electric Potential, which of the following is not the unit of Electric Potential. वहां पे ऑप्शंस गिवन होंगे volt, newton, newton metre per coulomb, joule per coulomb, और एक और कोई दे दी न्यूटन मीटर। तो ये तीनों यूनिट तो हैं Electric Potential की, बाकी जो चौथी है वो नहीं होगी। ओके, इसी के साथ में Electric Potential at a point is 1 volt if 1 joule of work is done in moving 1 coulomb charge from infinity to that point in the electric field. तो अगर हमें एक वोल्ट की डेफिनेशन बतानी है तो आप क्या कहेंगे कि एक कुलम आवेश पर, 1 कुलम चार्ज पर 1 जूल वर्क जब किया जाएगा तो वो किसके इक्वल होगा, 1 वोल्ट के इक्वल होगा। या एक कुलम चार्ज को, 1 कुलम चार्ज को इंफिनिटी से इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर लाने में एक जूल अगर कार्य करना पड़ा तो वो एक वोल्ट के इक्वल हो जाएगा। ओके, तो ये इसकी डेफिनेशन आप दे सकते हैं। इसके बाद आता है Electric Potential डिफरेंस। डिफरेंस समझ में आ रहा है आपको? पहले पढ़ा था हमने Electric Potential जिसमें हम इनफाइनाइट से लेके आ रहे थे चार्ज को, टेस्ट चार्ज को। अब हम क्या देख रहे हैं, Electric Potential डिफरेंस। डिफरेंस का मतलब हो गया कि अब हम पोजीशन में चेंज कर रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ही। ठीक है, अब कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये सपोज एक हमने इलेक्ट्रिक फील्ड ले लिया, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड। यहां पर एक कोई पॉइंट ए है जहां पर क्यू चार्ज रखा हुआ है, क्यू नॉट चार्ज रखा हुआ है, और यहां पर कोई पॉइंट बी है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ही अगर हमें एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन तक टेस्ट चार्ज को लेके जाना है तो हमें कुछ तो वर्क करना पड़ेगा। इलेक्ट्रिक फील्ड के, इलेक्ट्रिक फील्ड है तो इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के अगेंस्ट हमें कुछ वर्क करना पड़ेगा।
तो जितना वर्क मैंने किया Electric फील्ड के अंदर एक चार्ज को दूसरे, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में, वो उसका Electric Potential डिफरेंस होगा। वो क्या होगा उसका? Electric Potential डिफरेंस होगा, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन आप देख सकते हैं, Electric Potential difference between any two point in the electric field is defined as the work done in moving a unit positive charge from one point to another point against electrostatic force irrespective of the path followed. Path कोई भी फॉलो करे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमने पढ़ा था अभी कि line integral of electric field is equal to work done which is not depends on the path, ठीक है, which is path independent. Okay, तो ये क्या हो जाएगा डब्ल्यू। अब ये बार बार हम कह रहे हैं पाथ इंडिपेंडेंट, इसका मतलब ये क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। Electric Potential क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। वर्क डन क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। वर्क डन भी स्केलर क्वांटिटी है, potential भी स्केलर क्वांटिटी है, राइट। अब यहाँ पे आप इस, इसको देख लीजिएगा, ए से लेके बी तक अगर हमने कुछ वर्क डन किया तो हमने line integral A to B E dot D L इस तरीके से हमने ले लिया। तो Q Q naught upon four pi epsilon naught one upon R B minus one upon R A which is equal to Q W A B upon Q naught is equal to Q upon four pi epsilon naught one upon R B minus one upon R A. और we can write W V V minus V A, ये डेल वी को रिप्रेजेंट कर रहा है। किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? Del V. Del V क्या है यहाँ पे? Difference in potential, electric potential का जो डिफरेंस है वो हमने डेल वी से रिप्रेजेंट कर दिया यहाँ पे। So del V is equal to हो जाता है W A B upon Q naught. क्या हो जाता है? W A B upon Q naught. तो इसके लिए फॉर्मूला आप नोट कर लेंगे, Q upon four pi epsilon naught R B minus Q upon four pi epsilon naught R A. Okay, अब Electric Potential and potential difference जो होती है वो दोनों क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, जैसे मैंने अभी बताया था आपको। क्यों, रीजन उसके पीछे यही है कि ये क्या है, पाथ इंडिपेंडेंट है, ठीक है, कोई पाथ पर ये डिपेंड तो कर नहीं रही है, कहीं पे भी चले जाओ तो ये क्या हो गई, पाथ इंडिपेंडेंट। दिस मीन्स ये एक स्केलर क्वांटिटी है और इसका लाइन इंटीग्रल जो है वो वर्क डन के इक्वल है, work done is also a scalar quantity. तो ऐसा आप समझ सकते हैं इसको कंपेयर करके, हालाँकि ऐसा होता नहीं है बहुत सारे केसेस में, क्योंकि वर्क डन एक स्केलर क्वांटिटी है जबकि force and displacement both are the vector quantity. तो आप इसको समझने के लिए कह सकते हैं कि Electric Potential and electric potential difference both are scalar quantities and Electric Potential जो होता है इंफिनिटी पर जीरो होता है, क्योंकि अभी हमने देखा V is inversely proportional to R। इसका मतलब अगर हम इंफिनिटी लेते हैं तो ये हो जाएगा इंफिनिटी, वन अपॉन इंफिनिटी होता है जीरो, तो V की वैल्यू इंफिनिटी पर कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। Electric potential near an isolated positive charge where Q is greater than zero, यानी कि पॉजिटिव चार्ज है, that near an isolated negative charge वो क्या होगा, Isolated positive charge and isolated negative charge के पास में जितना हम आएंगे उतना ही potential क्या होगा, इंक्रीज होगा, ठीक है। पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज के पास आने पर क्या होता है, क्योंकि फील्ड इंक्रीज होता है, ठीक है, फील्ड बढ़ता है, और फील्ड बढ़ेगा, ई की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी उतना ही potential भी बढ़ेगा। सिंस अपने अपनों ने देखा था कि ये डिपेंड किस पर कर रहा है, W A B upon Q naught is equal to line integral of E dot D L, depend कर रहा है ना ई पर, तो जितना Electric फील्ड होगा उतना ही potential भी बढ़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे सीजीएस यूनिट की अगर हम बात करें potential की, वो क्या होती है, स्टेट वोल्ट, ठीक है, या वन अर्ग पर स्टेट कुलम, क्या होती है, वन अर्ग पर स्टेट कुलम। तो ये इसकी यूनिट होती है, स्टेट वोल्ट लिख सकते हैं, स्टेट वोल्ट को हम लिख सकते हैं वन अर्ग पर स्टेट कुलम, तो ये इसकी यूनिट है, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, ये सीजीएस यूनिट है। नेक्स्ट आता है यहाँ पे electric potential due to single point charge. एक सिंगल पॉइंट चार्ज अगर है हमारे पास, उसकी वजह से Electric Potential हमें निकालना है। क्या निकालना है, Electric Potential. अभी तक हमने पिछले लेक्चर में क्या निकाला था, Electric फील्ड निकाला था। तो Electric फील्ड और Electric Potential के बीच में आपको डिफरेंस पता है, क्यू अपॉन आर स्क्वायर आता है Electric फील्ड में, क्यू अपॉन आर आता है Electric Potential में। एक है वेक्टर क्वांटिटी, एक है स्केलर क्वांटिटी। कौन सी वेक्टर है, कौन सी स्केलर है, कमेंट बॉक्स में बता देना, ठीक है। अब यहाँ पे electric potential due to a single point charge अगर हमें देखना है तो सिंगल पॉइंट चार्ज ये हमने ले लिया प्लस क्यू, यहां से कुछ डिस्टेंस पर Electric फील्ड तो होगा ही, ठीक है। तो इससे प्लस क्यू से बाहर की तरफ आउटवर्ड डायरेक्शन में away from the positive charge electric field की डायरेक्शन होती है, ये हमने पिछले लेक्चर में देखा था। तो Electric फील्ड की डायरेक्शन ये हो गई। इनफाइनाइट से किसी चार्ज को हम पी तक लेके आए, ये जो पॉइंट पी है यहां तक हम लेके आए क्यू नॉट को। Q naught is a test charge जो कि हम टेस्ट करने के लिए यूज करते हैं, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, which is not real, reality में नहीं है, इमेजिनरी है, ये भी हमने लिया है अपने डेरिवेशन को प्रूव करने के लिए। तो ये क्या है, बहुत ही स्मॉल पॉजिटिव चार्ज है, टेस्ट चार्ज, इन्फिनिटी से हम लेके आए और इस पर जो फोर्स लगेगा, पी पर ला के रख दिया हमने, इस पर जो फोर्स लग रहा है वो क्या लग रहा है, क्यू नॉट ई वेक्टर। ये फोर्स इस पर अप्लाई हो रहा है, इसको बोलेंगे Electrostatic फोर्स। ये Electrostatic फोर्स इस पे लग रहा है। हिंदी में क्या बोलेंगे Electrostatic फोर्स को, स्थिर विद्युत बल, ठीक है, ये इस पर अप्लाई हो रहा है। अब इसके अगेंस्ट हमें वर्क करना है, तो सपोज अब हम क्या कर रहे हैं कि P से Q तक और लेके आ रहे हैं, तो ये dx डिस्टेंस है, यहां से यहां तक हमने dx डिस्टेंस मान लिया, अब P से Q तक लेके आना है मुझे। तो मैं क्या करूंगा, अगेंस्ट Electrostatic फोर्स, यानी कि ये जो QE फोर्स लग रहा था इसके विपरीत मुझे एक बल लगाना पड़ेगा, एक फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा इस पॉइंट तक लाने के लिए। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं एक हमने Q चार्ज लिया, Q नॉट एक टेस्ट चार्ज लिया जिसको हमने P पर रखा, डिस्टेंस x है P तक की इस सोर्स से। उसके बाद हमने फोर्स ले लिया जो कि फोर्स है होगा इस पर Q नॉट E, रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन हमें पता है, एक्सेलरेट, एक्सेलरेटेड, अ, हमने क्या किया, टेस्ट चार्ज को एक्सेलरेट किया। And to prevent this acceleration equal and opposite force लगाना पड़ेगा, जो कि होगा माइनस क्यू नॉट ई, क्योंकि plus Q naught E radially outward direction में था, अब हमें इनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगाना है, किसकी तरफ, चार्ज की तरफ फोर्स लगाना है। तो ये जब चार्ज की तरफ फोर्स लगाएँगे तो वो नेगेटिव हो जाएगा। नेगेटिव देखो, अ, जो साइन होते हैं ना बेसिकली वो डायरेक्शन को ही रिप्रेजेंट करते हैं। तो डायरेक्शन यहाँ पे नेगेटिव अगर है तो इसका मतलब अपोजिट है, तो अपोजिट डायरेक्शन को शो करने के लिए हमने नेगेटिव साइन लगा दिया। तो has to be applied on the test charge and work done to move Q naught from P to Q through dx against Q naught E. तो Q naught E के अगेंस्ट, इसके विपरीत dx डिस्टेंस ट्रेवल करने में हमें कुछ वर्क डन करना पड़ेगा, तो वो वर्क डन कितना हो जाएगा, तो dW is equal to हो जाएगा F dot dx। F की वैल्यू कितनी है, Q naught E हमने अप्लाई कर दी एंड dx, तो dW is equal to हो जाएगा Q naught E dx cos 180। 180 क्यों लिया, क्योंकि दोनों अपोजिट है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है अपोजिट डायरेक्शन में, फोर्स लग रहा है इधर, इधर डायरेक्शन में, ठीक है। तो अगर फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट के बीच का जो, अ, एंगल है वो 180 है, तो हम यहाँ पे cos 180 यूज करेंगे। तो अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, cos 180 is equal to होता है माइनस वन, तो ये हो जाएगा Q naught E D X, right. तो D W is equal to कितना हो गया, Q, Q naught upon four pi epsilon naught x square into D x. तो E की वैल्यू ये हमने यहाँ पे अप्लाई कर दी है, तो ये हमें मिल गया ये वाला फॉर्मूला। अब हमें टोटल वर्क डन निकालना है to move Q naught from A to B, A से बी तक क्यू नॉट को मूव कराने में जो टोटल वर्क डन होगा वो कितना होगा, तो ये यहाँ पे निकल के आएगा, अ, W infinity to B, W infinity to B, infinite से बी तक लाने में कितना वर्क डन हमने करा है। तो लीनियर इंटीग्रल यहाँ पे हमें लेना पड़ेगा, सॉरी यहाँ पे इंटीग्रेशन करना पड़ेगा लिमिट के साथ में, तो हम लिमिट लगा देंगे infinite to R Q Q naught upon four pi epsilon naught x square and d x. तो बाकी जितने भी क्वांटिटीज है Q Q naught upon four pi epsilon naught ये आ गई बाहर, और वन अपॉन एक्स स्क्वायर का डी एक्स के रेस्पेक्ट में हमने क्या कर दिया, इंटीग्रेशन कर दिया। तो अब हम इंटीग्रेशन देखेंगे इसका, ठीक है। तो देखिएगा Q Q naught upon four pi epsilon naught, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन अपॉन एक्स स्क्वायर है तो वन अपॉन एक्स बचेगा केवल, ठीक है। वन अपॉन एक्स स्क्वायर को इंटीग्रेट करेंगे तो कितना बचेगा, वन अपॉन एक्स बचेगा। एंड यहाँ पे लिमिट लगा दो with minus sign, ठीक है, एंड लिमिट लगा देंगे कहां से कहां तक, इनफाइनाइट टू आर। तो बस अब आपको क्या करना है, यहाँ पे हमें पता है कि इनफाइनाइट टू आर अगर हमने लिमिट लगा दी है तो अब केवल ये पता होना चाहिए कि वन अपॉन इन्फिनिटी की वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। तो पहले अपर लिमिट लगाएंगे, फिर क्या लगाएंगे, लोअर लिमिट। तो ये हो जाएगा माइनस, ऑलरेडी चल रहा था इसके आगे, तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, तो ये हो जाएगा माइनस लगा दो चलो, तो Q Q naught upon four pi epsilon naught minus one upon R and minus minus यहाँ पे हो जाएगा plus one upon infinity which is zero, ठीक है। तो माइनस माइनस की मल्टीप्लाई होगी तो कितना आ गया, ये आ गया आपके पास फॉर्मूला ये वाला, ये वाला। तो आप देख सकते हैं इसको, ये जो आपको दिख रहा है ये W infinite to B Q naught is equal to Q upon four pi epsilon naught R, and इसी के नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है V is equal to Q upon four pi epsilon naught R, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आप देख लेंगे, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, दिख गया आपको। आई होप कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। Electric potential एक सिंगल चार्ज की वजह से मैंने आपको डेरिवेशन कैसे निकालते हैं वो आपको बता दिया, समझा दिया है। potential क्या होता है, potential डिफरेंस क्या होता है, लाइन इंटीग्रल क्या होता है, ये सब मैंने आपको अभी समझाया। लाइन इंटीग्रल जो होता है Electric फील्ड का वो किसके इक्वल होता है, वर्क डन के इक्वल होता है, और वो क्या होता है, पाथ इंडिपेंडेंट होता है, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि electric field is a conservative field. And हमने ये भी देखा कि electric potential is a vector, sorry scalar quantity, path पर डिपेंड नहीं करेगी, इसके लिए क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। तो हम इसमें साइन के साथ में वैल्यू पुट करेंगे इस फॉर्मूले में, क्यू की वैल्यू जब भी लेंगे तो साइन के साथ में लेंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पर आते हैं। अब हमारे पास ग्रुप ऑफ पॉइंट चार्ज हैं, ग्रुप ऑफ पॉइंट चार्जेस, इनकी वजह से हमें Electric potential निकालना है। तो अब एक चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल लिया, Electric potential निकाल लिया, इलेक्ट्रिक फील्ड हमने मल्टीपल चार्जेस की वजह से निकाला। अब हम मल्टीपल चार्जेस की वजह से क्या निकालेंगे, Electric potential भी निकालेंगे। तो हमारे पास जो देखो अभी हमने जस्ट देखा था कि Electric potential एक वेक्टर क्वांटिटी तो नहीं है, तो इसीलिए एल्जेब्रा एडिशन को फॉलो नहीं करेगा, मतलब वेक्टर एडिशन को ये फॉलो तो नहीं करेगा। आपको क्या करना है, एक चार्ज की वजह से potential निकालो, दूसरे की वजह से potential निकालो, तीसरे की वजह से, चौथे की वजह से, पांचवे की वजह से, जितने भी चार्ज है उनकी वजह से potential निकाल लेंगे और सबको एक साथ ऐड कर देंगे। तो स्केलर क्वांटिटी होने का ये फायदा है हमारे पास कि हम डायरेक्ट ऐड करते हैं, मतलब डायरेक्ट एडिशन हम अप्लाई कर देते हैं स्केलर क्वांटिटी जब भी होती है। तो ये बहुत बड़ा हमारे पास बेनिफिट है Electric potential के लिए। समझते हैं। तो ये कुछ चार्जेस हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और इस तरीके से एनवा चार्ज यहाँ पे रखा हुआ है। तो one two three four five and N and so on charges रखे हुए हैं। तो यहाँ पे जो नेट Electrostatic potential होगा किसी भी पॉइंट पर, जिस पॉइंट पर आपको निकालना है इंडिविजुअली आप Electric potential निकालिए और सबको ऐड कर दीजिए। तो किसी भी पॉइंट पर अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल, Electric potential निकालना है तो हम क्या करेंगे, algebraic sum of their individual potential at that point. हम क्या लेंगे, एल्जेब्रिक potential ले लेंगे उस पॉइंट पर इंडिविजुअल चार्जेस की वजह से, तो वो क्या होगा, नेट potential के इक्वल होगा। तो V potential, P पर जो potential है, electrostatic potential at P, V one plus V two plus V three plus V four and so on plus V N, ये हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। या फिर हम लिख सकते हैं V is equal to one upon four pi epsilon naught summation I is equal to one to N Q I upon R I. Okay, I represent कर रहा है इंटीजर को one two three four five six and so on N. Okay, and V is equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon naught summation of I is equal to one to N Q I upon R minus R I vector, R vector minus R I vector. तो ये वेक्टर फॉर्म में हो गया, इसको हम वेक्टर फॉर्म में लिख रहे हैं, जबकि ये स्केलर क्वांटिटी, ध्यान रखिएगा आर जो है वो वेक्टर, पोजीशन वेक्टर है, इसीलिए हम इसको वेक्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, पोजीशन वेक्टर है आर। अब यहाँ पे Electric Potential जो होता है किसी भी पॉइंट पर ड्यू टू चार्ज, वो अफेक्ट नहीं होता by the presence of other charge. किसी भी पॉइंट पर अगर हमें Electric Potential निकालना है किसी भी चार्ज की वजह से, तो दूसरे की वजह से उस पर कोई इफेक्ट, कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट लाइन है, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे न्यूमेरिकल सॉल्व होते हैं। सपोज आपके पास दो चार्जेस रखे हुए हैं, तो एक की वजह से आप इस पॉइंट पर Electric Potential निकाल रहे हो, तो इस वाले चार्ज का इस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसकी वजह से इंडिविजुअल Electric Potential अलग होगा, इसकी वजह से potential अलग होगा, ठीक है, इंडिविजुअली निकाल रहे हैं। ऐसी potential V alpha one upon R, sorry V जो है वो प्रोपोर्शनल होता है one upon R, whereas Coulomb's force जो होता है F is is proportional to one upon R square. So potential is a scalar quantity where force is a vector quantity. Although V is called the potential at a point and it is actually equal to the potential difference between the points R and infinity. तो Electric Potential भी एक तरीके से Electric Potential डिफरेंस ही है, बस अंतर यह है कि Electric Potential डिफरेंस हम जो पढ़ते थे तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ही, जो कि हमें नोन थे, डेफिनेट थे पॉइंट। जब हम Electric Potential की बात करते हैं तो हम चार्ज को इन्फिनिटी से लेके आते हैं, कहां तक, एक पॉइंट तक जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर है, ठीक है। बस ये फर्क है, वो भी क्या है, एक potential है। तो इसको नोट कर लीजिएगा, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ये वाली लाइन, ठीक है, तो नोट कर लेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं electric potential due to electric dipole. एक डाइपोल की वजह से Electric Potential क्या होगा, जैसे हमने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला था एक डाइपोल की वजह से, वैसे ही हम Electric Potential को भी समझेंगे, इसके डेरिवेशन को समझेंगे, ठीक है। तो देखते हैं सबसे पहले दो पोजीशन पर निकाल सकते हैं हम, ये भी potential हम दो पोजीशन पर क्यों निकाल सकते हैं, क्योंकि हमने इलेक्ट्रिक फील्ड भी दो पोजीशन पर निकाला था, एक था एक्सियल और एक था इक्वेटोरियल पोजीशन पर, इक्विलेटरल पोजीशन पर, ठीक है। तो बात करेंगे सबसे पहले at a point on axis, axial line, ठीक है।
तो इसके लिए आपको केवल ये जो डायग्राम है, ये जो हमने फिगर लिया है, इसके लिए ये डायग्राम आपको ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले हमने क्या लिया, एक डाइपोल सिस्टम ले लिया, minus Q and plus Q, ठीक है, minus Q and plus Q. मैंने बताया था कि माइनस साइन हम लेफ्ट साइड में क्यों लेते हैं, रीजन उसके पीछे ये है कि हम जब एक ओरिजिन ले रहे हैं पॉइंट, इसका जो सेंटर पॉइंट है वो, तो इसके लेफ्ट साइड में जो वैल्यू है वो एल, लेफ्ट साइड में और राइट साइड में वैल्यू एल। तो लेफ्ट साइड में नेगेटिव साइन होता है, ध्यान रखिएगा, लेफ्ट साइड में क्या होता है, नेगेटिव साइन होता है, और राइट साइड में जो होता है ओरिजिन के इधर वो पॉजिटिव होता है। तो इसीलिए हम minus sign minus Q left side में ले लेते हैं और प्लस क्यू राइट साइड में ले लेते हैं, ठीक है। अब इससे अगर हम देखें तो एक्सियल पॉइंट पर क्या हो जाएगा, V P at due to plus Q. तो P पर अगर हमें potential निकालना है, ठीक है, किसकी वजह से, प्लस क्यू की वजह से निकालना है, तो हम यहाँ पे पहले क्या करेंगे, सेंटर से डिस्टेंस ले लेते हैं। तो ये एल होती है, ये एल होती है, तो यहाँ से हमने एक्स डिस्टेंस ले ली, तो यहाँ से बी से इसकी डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, हो जाएगी एक्स माइनस एल। ए से इसकी डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस एल, ठीक है। अब आपको इतना पता चल गया। अब क्या करना है, फॉर्मूला आपको याद है, v is equal to होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R, ये फॉर्मूला होता है, बस इसको आपको अप्लाई करना है, ठीक है। अब यहाँ पे B की वजह से, इस प्लस क्यू की वजह से अगर potential निकालना है तो हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon X upon L. जो डिस्टेंस है उसमें क्या रखेंगे, एक्स माइनस एल रखेंगे, क्या रखेंगे, X minus L, okay. And ऐसी माइनस क्यू की वजह से जब हम Electric Potential निकालेंगे तो क्योंकि चार्ज जो है माइनस है नेगेटिव, तो मैंने क्या बताया था, स्केलर क्वांटिटी है, इस वजह से हम माइनस के साथ में यानी कि साइन के साथ में ही चार्ज को पुट करेंगे। तो क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught minus Q upon X plus L. Then जब हमें नेट Electric Potential निकालना है किसी पॉइंट पर, तो हम उसको डायरेक्ट क्या करते हैं, ऐड करते थे। तो ऐड कर दिया हमने, तो V P is equal to हो जाएगा V P plus Q plus V P due to minus Q. तो ये हो जाएगा आपका Q upon four pi epsilon naught, ये पूरा कॉमन कॉमन आ गया, Q upon four pi epsilon naught, and अंदर बचेगा one upon X minus L minus one upon X plus L, तो ये वैल्यू बचेगी। अब इसको अगर हम सॉल्व करते हैं एलसीएम लेने के बाद, तो ये हो जाएगा, देखो Q upon four pi epsilon naught, LCM कितना हो जाएगा, X square minus L square, right, यही हो जाएगा। एंड यहाँ पे हो जाएगा X plus L minus X plus L, okay, plus minus minus हो जाएगा, तो एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, तो ये हो गया हमारे पास ये two L, L plus L कितना हो गया, टू एल, तो ये हो गया one upon four pi epsilon naught Q into two L upon में X square minus L square. अब यहां से आपको क्लियरली पता चल रहा होगा कि ये जो क्यू इंटू टू एल है वो उसको हम क्या लिख सकते लिखते थे, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट के इक्वल, यानी कि पी के इक्वल लिखते थे। तो हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं V P is equal to one upon four pi epsilon naught P upon X square X square minus L square. तो ये क्या आ गई, Electric potential निकल के आ गया यहाँ पे एट पॉइंट पी। इस पी पॉइंट पर Electric potential की वैल्यू इतनी निकल के आ गई। इसी के साथ में सेकंड जो है जिसमें हमें निकालना है इक्वेटोरियल लाइन पर। इक्वेटोरियल लाइन पर अगर हम देखेंगे तो वो Electric potential कितना होगा, जैसे हमने इक्वेटोरियल लाइन पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला था तो वो निकल के आया था one upon four pi epsilon naught P upon R cube, याद होगा आपको। तो ऐसे ही हम, हम, हम यहाँ पे क्या करेंगे, Electric potential निकालेंगे इक्वेटोरियल लाइन पर। तो वही हमने क्या ले लिया, डाइपोल ले लिया, ए एंड बी, ए पर हो गया माइनस क्यू, बी पर हो गया प्लस क्यू। इसके सेंटर से वाई डिस्टेंस पर हमने एक पॉइंट ले लिया क्यू, जहां पर हमें Electric potential फाइंड करना है। तो हमने क्या करा यहाँ पे, वही सेम चीज अपनाई, प्लस क्यू की वजह से Electric potential कितना होगा, तो वो होगा one upon four epsilon naught B Q upon B Q. B Q की डिस्टेंस कितनी होगी, तो यहाँ से आपको पता चल जाएगी पाइथागोरस थ्योरम से, तो ये जाएगी Y square plus L square, ठीक है, स्क्वायर रूट में Y square plus L square. तो ये हम यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। एंड यहाँ पे भी जो निकल के आएगी वो कितनी निकल के आएगी, Y square plus L square. ये डिस्टेंस आपको क्लियर हो गई पाइथागोरस थ्योरम से। एंड यहाँ पे माइनस क्यू की वजह से निकल, निकाल, निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, minus Q upon A Q, यानी कि ये डिस्टेंस। तो दोनों डिस्टेंस आप देख पा रहे होंगे दोनों इक्वल हैं, तो यहाँ पे लिख सकते हैं A Q is equal to B Q which is equal to square root of Y square plus L square, ठीक है। तो ये इसके इक्वल हो गया। तो अगर दोनों को ऐड करेंगे तो वी क्यू जो निकल के आएगा वो कितना निकल के आएगा, दोनों ऐड हो जाएंगे तो दोनों ही इक्वल है, तो माइनस माइनस ये दोनों कैंसिल हो गया, तो इक्वल टू जीरो। तो इक्वेटोरियल पोजीशन पर जो Electric potential की वैल्यू होती है वो कितनी होती है, जीरो होती है। क्लियर हो गया। So the net electrostatic potential at point in the electric field due to an electric dipole at any point on the equatorial line is zero. So ये मुझे लगता है कि आपको क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई डाउट आपका नहीं होगा। अगर है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं जिसमें हमें देखना है इक्विपोटेंशियल सरफेस। इक्वी का मतलब मैंने बताया था स्टार्टिंग में होता है एक समान, ठीक है, यानी कि एक समान विभव, ठीक है, एक समान, या फिर हम इसको लिख सकते हैं समविभव, और सरफेस का मतलब होता है पृष्ठ। तो एक समान विभव वाला पृष्ठ या फिर समविभव पृष्ठ क्या होता है, तो सम मतलब समान, जिसमें ऐसी सरफेस, ऐसा पृष्ठ जिसमें प्रत्येक स्थान पर जो potential हो वो एक समान हो, इक्वल हो, उसको हम इक्विपोटेंशियल सरफेस कहेंगे। तो इसको हम कह सकते हैं definition, a surface at every point of which the potential due to charge distribution is the same is called equipotential surface. And यहाँ पे हम कह सकते हैं कि So equipotential surface for a uniform electric field, अगर Electric फील्ड जो है यूनिफॉर्म है उसके लिए इलेक्ट्रिक इक्विपोटेंशियल सरफेसेस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे प्लेन हमने इक्विपोटेंशियल सरफेस लिया है। तो यूनिफॉर्म Electric फील्ड हमने देखा था कि विभव जो होता है वो किस पर डिपेंड करता है, यानी कि potential जो है वो डिपेंड करता है linear integral of E dot D L, इस पर डिपेंड करता है। तो अगर ई की वैल्यू यूनिफॉर्म कर दी जाए, एक समान कर दी जाए, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, जो सरफेस रखा होगा उसका जो potential होगा वो क्या होगा, इक्विपोटेंशियल सरफेस होगा। तो अगर कोई यूनिफॉर्म Electric फील्ड में कोई सरफेस रखा हुआ है तो वो एक इक्विपोटेंशियल सरफेस होगी, ठीक है। तो प्लेन इक्विपोटेंशियल सरफेस, तीनों का विभव यहाँ पे एक समान। एंड स्फेरिकल इक्विपोटेंशियल सरफेस, तो स्फेरिकल इक्विपोटेंशियल सरफेस इस तरीके की हो गई। यहाँ पे सेंटर में चार्ज रखा हुआ है, सेंटर में जब चार्ज रखा होगा तो यहाँ से हर डायरेक्शन में क्या होगा, Electric फील्ड होगा, तो इसका स्फेयर, पूरे स्फीयर पर जो potential की वैल्यू होगी वो क्या होगी, सेम होगी। तो फॉर एन आइसोलेटेड चार्ज, किसी भी एक आइसोलेटेड चार्ज के लिए सेंटर पर हमें चार्ज लेना पड़ेगा जिसकी वजह से वो एक इक्विपोटेंशियल सरफेस बना पाए। प्रॉपर्टीज जो होती है इक्विपोटेंशियल सरफेसेस की वो क्या-क्या होती हैं, तो पहली प्रॉपर्टी क्या होती है, देखो समझो, no work is done in moving a test charge from one point to another on an equipotential surface. किसी भी इक्विपोटेंशियल सरफेस पर अगर हम एक चार्ज को, अ, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेके जाएंगे तो उसमें जो वर्क डन होगा वो जीरो होगा, क्योंकि potential का जो डिफरेंस है वो कितना है, जीरो है। अभी हमने जस्ट देखा था वर्क डन इज इक्वल टू होता है क्यू डेल वी के इक्वल। तो डेल वी अगर जीरो है, since del V is equal to zero for equipotential surface, तो वर्क डन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अगर ए एंड बी दो पॉइंट हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस पर और दोनों इक्वल हैं तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। Second, electric field is always perpendicular to the element, uh, dl of the equipotential surface. तो इक्विपोटेंशियल सरफेस में जो, uh, Electric फील्ड है वो हमेशा क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, लंबवत होगा डीएल एलिमेंट के, यानी कि उसकी अगर छोटी सी लेंथ कोई ले लें सरफेस में तो उसके ऑलवेज क्या होगा, Electric फील्ड परपेंडिकुलर होगा। तो ये सेकंड प्रॉपर्टी है इक्विपोटेंशियल सरफेस की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्योंकि हमें पता है W इज इक्वल होता है line integral E dot D L, तो ये अगर जीरो के इक्वल हो गया तो यहाँ से हम लिखेंगे E dot D L cos theta is equal to zero. तो थीटा की वैल्यू जीरो किसमें होती है, कॉस में, 90 डिग्री पर, तो cos 90 is equal to zero हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे theta is equal to cos inverse cos 90, यानी कि थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, 90 डिग्री। तो ये हमेशा क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा Electric फील्ड किसके, लाइन एलिमेंट के या एक, अ, एलिमेंट डीएल के परपेंडिकुलर होगा इक्विपोटेंशियल सरफेस के लिए। तो थीटा की वैल्यू 90 डिग्री, राइट। तो E is not equal to 0 and dl is not equal to 0, but theta is equal to 0.
Next, equipotential surface indicate a region of strong or weak electric field. So electric field is defined as the negative potential, uh, gradient. तो Electric फील्ड को जब हम डिफाइन करते हैं तो एक नेगेटिव potential ग्रेडियंट से उसको डिफाइन कर सकते हैं। This means E is equal to minus dV over dr। तो minus dV over dr ये क्या है, एक potential ग्रेडियंट है। Potential ग्रेडियंट, ग्रेडियंट का मीनिंग जो होता है इसको आप समझ लेना क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट है। Potential ग्रेडियंट जब भी हमें निकालना होगा तो हम पोजीशन के रेस्पेक्ट में उसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो differentiation with respect to the position is known as the gradient. तो जब वो potential डिफरेंस निकालेंगे तो पोजीशन के रेस्पेक्ट में हम, अ, Electric Potential को क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो उसका जो नेगेटिव, अ, पार्ट होता है potential ग्रेडियंट का वो Electric फील्ड के इक्वल होता है। तो यहाँ से आपको निकले मिलेगा d R is equal to minus d V over E. Since dV is a constant on equipotential surface, so dr is directly proportional to 1 upon E, or we can say dr is inversely proportional to E. तो अगर E strong होगा, dr will small, that is the separation of the equipotential surface will be smaller. तो अगर E की वैल्यू बहुत ज्यादा होगी तो equipotential surface के बीच का जो सेपरेशन होगा वो बहुत कम होगा, ठीक है। That is perpendicular, uh, equipotential surface are crowded and vice versa. तो अगर ये, uh, स्ट्रांग नहीं है, Electric फील्ड स्ट्रांग नहीं है, बहुत वीक है, तो इसके बीच की डिस्टेंस ज़्यादा होगी। इसका मतलब जो इक्विपोटेंशियल सरफेस है वो क्राउडेड नहीं होकर रेयरर होगी। Two equipotential surfaces can not intersect. दो इक्विपोटेंशियल सरफेस जो होंगी वो कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगी। सेम जैसे हमने इलेक्ट्रिक, अ, लाइन ऑफ फोर्स पढ़ा था। तो इसके पीछे रीजन क्या है कि अगर दो Electric Potential सरफेस आपस में इंटरसेक्ट करती हैं, इसका मतलब हो गया then at point of intersection there will be two values of electric potential, that is, uh, which is not possible. तो उस इंटरसेक्शन पॉइंट पर दो Electric Potential होंगे, दो Electric Potential की डायरेक्शन हो जाएँगी या दो Electric Potential मौजूद होने चाहिए, जो कि पॉसिबल नहीं है, जो कि संभव नहीं है। तो कुछ, अ, पॉइंट यहाँ पे नोट कर लीजिएगा जो कि रेफर करते हैं Electric लाइन ऑफ फोर्स को। अ, जैसे electric potential is a scalar quantity whereas the potential gradient is a vector quantity. Note कर लेना, Electric Potential क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है, जबकि potential ग्रेडियंट जो है वो क्या है, एक vector क्वांटिटी है। तो dV over dr is a vector quantity, जबकि सिंगली v की अगर हम बात करें तो वो क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। So the negative sign of potential gradient shows that the rate of change of potential with distance is always against the electric field intensity. हमेशा क्या होगा, अपोजिट होगा Electric फील्ड इंटेंसिटी के। ओके, नेक्स्ट, Electric potential एनर्जी। तो अब हम आ गए हैं आखिरकार एनर्जी पर। तो एनर्जी हम कैसे निकालते हैं Electric potential की? तो जो हमने वर्क किया था, आपको याद होगा कि हम क्या कर रहे थे, एक वर्क कर रहे थे किसी टेस्ट, टेस्ट चार्ज पर इनफाइनाइट से, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर लाने पे, या फिर इलेक्ट्रिक फील्ड को ही इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ही एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में हम, अ, किसी चार्ज पर वर्क कर रहे थे इलेक्ट्रो, अ, Electrostatic फोर्स के अगेंस्ट। तो ये जो वर्क डन है वही क्या होती है, उसकी potential एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाती है, ठीक है। तो the work done in moving a charge Q from infinity to a point of field against the electrostatic force is called electrostatic potential energy. यानी कि W is equal to होता है QV and electrostatic potential energy of two charge system अगर हम निकालेंगे तो वो निकल के आएगा U is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon, uh, magnitude of R two vector minus R one vector. ये क्या है, पोजीशन वेक्टर्स है। तो पोजीशन वेक्टर्स अगर दो यहाँ पे गिवन है तो उनके डिफरेंस का मैग्नीट्यूड जब हम निकालेंगे तो वो हम यहाँ पे पुट करेंगे। तो U is equal to हो गया one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two. तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, नोट कर लेना। इससे रिलेटेड काफी क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, तो देख लीजिए इस फॉर्मूले को, इसको डायग्राम को और इस फॉर्मूले को आप देख लीजिएगा, ये भी आपका काफी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। तो electrostatic potential energy of three charges system, तीन चार्ज का अगर कोई सिस्टम है तो उसकी वजह से Electrostatic potential एनर्जी जो होगी वो कितनी होगी। तो हमारे पास देखो सिंगल ही चार्ज की वजह से Electrostatic potential है, डबल चार्ज की वजह से भी इलेक्ट्रो, Electrostatic potential है, सिंगल चार्ज की वजह से, डबल चार्ज की वजह से और ट्रिपल चार्ज भी है तो भी हमें, अ, क्या निकालना आता है, Electrostatic potential निकालना आता है। अब एनर्जी की अगर हम बात कर रहे हैं तो एनर्जी डिपेंड करती है दोनों चार्जेस पे, ठीक है। तो U is equal to देखो तीन चार्ज यहाँ पे रखे हुए हैं, ए पर, बी पर और सी पर। तो ए पर रखा हुआ है क्यू वन, बी पर रखा हुआ है क्यू टू और सी पर रखा हुआ है क्यू थ्री। इसकी पोजीशन जो है अलग-अलग दे रखी है, ए की पोजीशन है आर वन वेक्टर, बी की है आर टू वेक्टर और सी की है आर थ्री वेक्टर। तो अगर हम यहाँ पे एनर्जी निकालेंगे तो ये हो जाएगी one upon four pi epsilon naught Q one Q two और इसके बीच का जो पोटेंस, अ, डिफरेंस होगा, पोजीशन डिफरेंस, वो क्या होगा, R two minus R one. तो मैग्नीट्यूड ले लेंगे R two vector minus R one vector. Second Q, Q one और क्यू थ्री के बीच में निकालेंगे तो हम इन दोनों के बीच का मैग्नीट्यूड लेंगे, पोजीशन वेक्टर के डिफरेंस का मैग्नीट्यूड, तो हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one Q three upon mod of R three minus R one vector. फिर उसके बाद अगर हम ये निकालेंगे सेकेंड थर्ड के लिए तो क्यू टू और क्यू थ्री के बीच का निकाल लेंगे, तो ये निकल के आ जाएगा one upon four pi epsilon naught Q two Q three upon mod of R three minus R two vector.
तो फाइनली जो यू की वैल्यू निकल के आएगी वो निकल के आएगी one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two plus Q one Q three upon R three one plus Q two Q three upon R three two, ठीक है। तो ये एनर्जी आप याद रखेंगे, ये Electrostatic potential एनर्जी, अगर तीन चार्ज रखे हुए हैं सिस्टम में, थ्री चार्जेस हैं, तो उनकी वजह से Electrostatic potential एनर्जी क्या होगी। और अगर एन चार्ज रखे हुए हैं तो इसी से आप निकाल सकते हैं, यू इज इक्वल हो जाएगा one by two, one upon four pi epsilon naught summation I is equal to one to N, summation of J is equal to one to I और जे दोनों इक्वल नहीं होंगे, वन टू एन हम यहाँ पे लेंगे तो, और ये हो जाएगा Q I Q J upon position vector R J minus R I vector, ठीक है, का मैग्नीट्यूड। तो ये फॉर्मूला आप नोट कर लीजिएगा फॉर अगर एन चार्जेस रखे हुए हैं तो उसकी potential एनर्जी ये होगी, ठीक है। Next area vector. Area vector क्या होता है? area vector को हम समझते हैं। तो व्हाट इज एरिया? एरिया का मतलब होता है कि उस पर्टिकुलर सरफेस ने कितना क्षेत्र, रीजन कवर कर रखा है, वो उसका एरिया होगा। अब एरिया अभी तक हमने पढ़ा था कि एक स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन ये वेक्टर कैसे हो गई? तो एरिया की एक पर्टिकुलर डायरेक्शन होती है जिस वजह से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं area vector के रूप में। तो स्मॉल एरिया जो होगा सरफेस का वो रिप्रेजेंट होता है वेक्टर के रूप में, इसीलिए इसको बोलते हैं area vector. तो डी एस जो है वो हमने area vector कहा, और इसकी जो डायरेक्शन होती है वो होती है perpendicular to the surface always. क्या होती है? परपेंडिकुलर टू द सरफेस हमेशा, राइट। तो Electric flux की अगर हम बात करें तो area vector आपने समझ लिया। area vector क्या होता है? अगर छोटा सा कोई एलिमेंट लें हम किसी एरिया का तो एक वेक्टर होगा जिसकी डायरेक्शन होती है परपेंडिकुलर टू द सरफेस। अब Electric flux क्या होता है? फ्लक्स हमने देखा कि इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर हम कोई सरफेस रख दे ले जाके तो उसमें से कुछ फील्ड लाइन गुजरेंगी, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड हमने स्टार्टिंग में पहले सेकंड लेक्चर में देखा था कि इलेक्ट्रिक फील्ड होता क्या है। इलेक्ट्रिक फील्ड वही होता है जिसमें इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जो होती है वो गुजरती हैं, यानी कि जब इलेक्ट्रिक टेस्ट चार्ज को इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर लाते हैं तो वो जब मूव करता है तो वो रिप्रेजेंट करता है electric field line of force को। तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है? ऐसा रीजन जो कि जहां पर कि दूसरा चार्ज किसी फोर्स को एक्सपीरियंस कर रहा है, तो उनको रिप्रेजेंट करने के लिए हमने इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स ली। तो अगर इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स में इलेक्ट्रिक फील्ड में किसी सरफेस को रख दें तो उसमें से कुछ फील्ड लाइन गुजरती है, ठीक है। तो electric flux linked with any surface is defined as the total number of electric line of force that normally pass through the surface. तो नॉर्मली जितनी, यानी कि परपेंडिकुलर जितनी फील्ड लाइन उससे गुजर रही हैं, उसके नॉर्मल जितनी फील्ड लाइन गुजर रही हैं वो उसका Electric flux होगा। तो अगर किसी सरफेस को इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखा जाता है तो उस सरफेस से नॉर्मली जितनी फील्ड लाइन गुजरती हैं उस number number of field line को क्या कहते हैं? Electric flux कहते हैं।
Electric flux को हम फाई से रिप्रेजेंट करते हैं, तो फाई इज इक्वल टू होता है ई डॉट डी एस या d phi is equal to होता है E dot D S, where D S is a area vector. तो ई और डी एस दोनों क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है, तो इनका स्केलर प्रोडक्ट हम यहाँ पे यूज करते हैं, तो ये हो जाएगा E D S cos theta. So total electric flux phi over the whole surface ds due to an electric field, field E, phi is equal to integration या सरफेस इंटीग्रेशन, एस आ रहा है यहाँ पे, इसको क्या बोलते हैं, सरफेस इंटीग्रेशन। तो surface integration E dot ds which is equal to E S cos theta, या फिर हम लिख सकते हैं E vector dot S vector. तो Electric flux जो है वो एक स्केलर क्वांटिटी है, ध्यान रखिएगा। Electric flux is a scalar quantity but it is a property of vector field, ठीक है, ये वेक्टर फील्ड की प्रॉपर्टी है लेकिन ये एक स्केलर क्वांटिटी है। सो ऐसा यूनिट जो होती है वो इसकी होती है न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलम, या फिर हम इसको ये भी ले सकते हैं जूल मीटर पर कुलम। तो दोनों ही ऐसा यूनिट इसकी, मतलब दोनों ही यूनिट्स इसकी करेक्ट हैं। तो आप न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलम भी लिख सकते हैं या फिर जूल मीटर पर कुलम भी इसकी यूनिट यूज कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, कुछ इसके स्पेशल केसेस हैं तो उसको हमें समझना है। जैसे अगर थीटा की वैल्यू जीरो से लेके नाइन्टी के बीच में है तो फाई की वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव होगी। अगर थीटा की वैल्यू समझ लेते हैं यहाँ पे, phi is equal to, phi is equal to E S cos theta. तो यहाँ पे जीरो से लेके नाइन्टी के बीच में कॉस थीटा क्या होता है, पॉजिटिव होता है, ठीक है, तो इसीलिए क्या होगी, ये वैल्यू पॉजिटिव मिलेगी। अगर नाइन्टी पे अगर हम देखेंगे तो ये जीरो होगी क्योंकि कॉस नाइन्टी की वैल्यू जीरो होती है। अगर हम नाइन्टी से लेके वन एट्टी तक इसकी वैल्यू चेक करेंगे तो वो नेगेटिव मिलेगी क्योंकि नाइन्टी टू वन एट्टी तक कॉस की वैल्यू नेगेटिव मिलती है, ठीक है। तो it, it depends on angle, angle पर डिपेंड करता है ये। अब बात करते हैं सॉलिड एंगल की। तो सॉलिड एंगल क्या होता है, हमने रेडियल एंगल पढ़े हैं, रेडियंस एंगल पढ़े हैं। अब रेडियंस एंगल हमने देखे हैं, प्लेन एंगल देखे हैं। अब सॉलिड एंगल क्या होता है? Solid angle is a three dimensional equivalent of the ordinary two dimensional plane angle. तो जहां पर हम, अ, प्लेन एंगल की बात करते थे वहां पे हम टू डी का यूज करते थे, टू डायमेंशन का यूज करते थे। अब अगर हम, अ, सॉलिड एंगल की बात करेंगे तो थ्री डी का यूज करेंगे। जैसे आपने सॉफ्टी देखी होगी, कोन देखी होगी, कोन देखा होगा, तो कोन के बीच में एक एंगल होता है, तो वो थ्री डी ज्योमेट्री से ही हम निकाल सकते हैं, तो वो एक सॉलिड एंगल है। तो सॉलिड एंगल की डेफिनेशन समझ में आ गई। सॉलिड एंगल क्या है, थ्री डी में अगर हम किसी एंगल को मेजर करते हैं तो वो सॉलिड एंगल होगा। जैसे स्फीयर के लिए हम एंगल मेजर करें, या फिर एक, अ, क्यूब है हमारे पास, क्यूबाइड है, उसका एंगल मेजर करें फ्रॉम द सेंटर, तो वो सॉलिड एंगल मिलेगा हमें। ऐसा यूनिट सॉलिड एंगल की जो होती है वो होती है स्टेरेडियन। प्लेन एंगल की क्या होती है, रेडियन होती है, सॉलिड एंगल की होती है steradian. And solid angle subtended by area element ds at the centre O of the sphere of radius R. तो डी ओमेगा से रिप्रेजेंट कर दिया यहाँ पे, जनरली डी ओमेगा से रिप्रेजेंट कर देते हैं हम इसको, और ये होता है D S cos theta upon R square. तो फॉर्मूला याद रखेंगे सॉलिड एंगल के लिए, यही है इंपॉर्टेंट इसके लिए।
तो d omega is equal to कितना होगा, D S cos theta upon R square, या फिर ओमेगा इज इक्वल हो जाएगा D S cos theta upon R square, या फिर फोर पाई। तो एक स्फीयर के लिए ये जो वैल्यू होती है वो फोर पाई के इक्वल होती है, फोर पाई स्टेरेडियन। क्लोज्ड अगर कोई लूप है तो जनरली उसके लिए जो वैल्यू होती है वो फोर पाई के इक्वल होती है। वैसे आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, इस फॉर्मूले में ही वैल्यू पुट करनी है, ठीक है। अब अगर हम प्रूफ करें, सबसे पहले देखें Gauss's theorem. Gauss's theorem क्या होती है? गॉस ने, गॉस एक फिजिसिस्ट थे, उन्होंने भौतिक विज्ञानी, उन्होंने क्या करा, अपनी एक थ्योरी सामने लेके आए वो, जिसमें उन्होंने बताया कि Electric फील्ड एंड डीएस यानी कि सरफेस एरिया का जो प्रोडक्ट होता है वो फाई के इक्वल होने के साथ साथ जो उसने टोटल चार्ज कवर कर रखा है, किसी सरफेस ने जितना चार्ज कवर कर रखा है उस चार्ज का one upon epsilon naught times होता है फ्लक्स, ठीक है। तो इसकी, इनकी जो थ्योरी थी काफ़ी इंपॉर्टेंट थी और इस थ्योरी की वजह से ही काफ़ी जो डेरिवेशन है वो हमारे चैप्टर में, वो हमारे टॉपिक में, वो हमारे सिलेबस में और ऐड हो गए और वो हमें पढ़ने भी है और वो डेरिवेशन इनकी हेल्प से बहुत ही इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर Gauss's theorem का स्टेटमेंट हम देखें तो the surface integral of electric field intensity over any closed hypothetical surface, hypothetical surface का मतलब होता है गाउसियन सरफेस या क्लोज्ड सरफेस जो कि थ्री डी में है, in free space is equal to one upon epsilon naught times the net charge enclosed within the surface. तो इसका मतलब ये हो गया कि किसी भी क्लोज्ड सरफेस से गुजरने वाले फ्लक्स की जो वैल्यू होती है वो उस सरफेस के द्वारा घिरे कुल चार्ज का वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट गुनी होती है, ठीक है, कुल चार्ज की वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट गुनी होती है। तो phi is equal to one upon epsilon naught times of summation of Q I. Q summation जो शो कर रहा है वो नेट चार्ज को शो कर रहा है, टोटल चार्ज उसने कितना कवर कर रखा है वो हमें यहाँ पे देखना है, सिंगल चार्ज की वजह से नहीं, टोटल चार्ज कितना कवर किया है, ठीक है। तो ये हो गया Gauss's theorem. तो phi is equal to Q upon epsilon naught, Q enclosed लिख देते हैं यहाँ पे अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। एप्सिलॉन नॉट यहाँ पे परमिटिविटी आपको पता है eight point eight five into ten to the power minus twelve coulomb square per newton metre square इसकी यूनिट होती है, ये आपको याद होना चाहिए। प्रूफ अगर हम देखें Gauss's theorem का for symmetrically, spherically symmetric surface, तो अगर कोई स्फेरिकली सिमेट्रिक सरफेस है उसके लिए अगर हम प्रूफ करना चाहें Gauss's theorem को इजीली प्रूफ कर सकते हैं। तो हमें पता है कि फाई इज इक्वल टू कितना होता है, ई डॉट डी एस होता है। तो ई की वैल्यू हम यहाँ पे लगा देंगे, ई इज इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R square and D S यहाँ पे हमने यूज कर लिया। डी एस क्या है यहाँ पे सरफेस एरिया है। तो हमें पता है स्फीयर का जो एरिया होता है वो कितना होता है, वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर, यही होता है ना। तो हम यहाँ पे यही यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा, वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो आर डॉट एन वेक्टर कितना हो गया, वन के इक्वल हो गया। तो यहाँ पे डी फाई इज इक्वल हो गया one upon four pi epsilon naught D Q D S upon R square. तो हम अगर इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो डी एस इज इक्वल हो जाएगा एस यानी कि फोर पाई आर स्क्वायर। तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, यानी कि बचा फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो बचा हमारे पास क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो this is the Gauss theorem और ये इक्वल हो गई फाई ई के, यानी कि फ्लक्स के, Electric flux के इक्वल हो गई। अब बात करते हैं proof of Gauss theorem for a closed surface of any shape. किसी भी शेप के लिए अगर हमें Gauss's theorem को प्रूव करना है तो वो हम कैसे प्रूव करेंगे, बहुत ही ईजी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। तो ये हमारे पास क्या है, एक कोई भी इरेगुलर सरफेस है, ठीक है। इरेगुलर सरफेस का मतलब हो गया कि इसके बारे में हमें नहीं पता कि इसकी शेप क्या है, इसका साइज क्या है, ये हमें नहीं पता। तो हमने क्या करा, इस पर कोई भी एक चार्ज ले लिया इसके अंदर प्लस क्यू, और इसके जो सरफेस है यहां से हमने एक एंगल सबस्टेंड करवा दिया इस पर, जो कि होगा सॉलिड एंगल। कौन सा एंगल होगा, सॉलिड एंगल होगा। तो सॉलिड एंगल को हमने रिप्रेजेंट किससे करना है, डी ओमेगा से रिप्रेजेंट करना है। तो हमने यहाँ पे एक सॉलिड एंगल ले लिया। ये पता है कि ये जो सरफेस है इसकी जो डायरेक्शन होगी वो परपेंडिकुलर आउटवर्ड होगी, तो ये हो गई परपेंडिकुलर आउटवर्ड डीएस की डायरेक्शन। ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, electric field positive to negative होता है, तो इनके बीच में कुछ एंगल बन रहा है थीटा, ठीक है। तो फाई इज इक्वल टू होता है ई डॉट डी एस, इसको हमने रिप्रेजेंट किया one upon four pi epsilon naught Q upon R square R cap into D S N cap. तो क्यू आर डॉट एन की वैल्यू तो वन हो गई, तो यहाँ पे मतलब, अ, one into one cos theta, क्योंकि यहाँ पे सेम डायरेक्शन में नहीं है इसीलिए एंगल जीरो नहीं लेंगे, तो यहाँ पे थीटा ले लिया हमने। तो यहाँ पे हो जाएगा, अ, D phi is equal to Q upon four pi epsilon naught D S cos theta upon R square, ठीक है। अब क्लोज्ड सरफेस के लिए D S cos theta upon R square की वैल्यू हमने पहले कैसे कितनी प्रूव की थी, फोर पाई। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपली फोर पाई अप्लाई कर देंगे। तो ये हो जाएगा phi is equal to one upon four pi epsilon naught integration closed integration of d omega which is equal to four pi, four pi से फोर पाई कैंसिल हो गया एंड अगेन हमें मिल गया Q upon epsilon naught which is a Gauss theorem statement. Okay, तो ये हमारा Gauss's theorem यहाँ पे भी प्रूफ हो गया। किसी भी क्लोज्ड सरफेस के लिए अगर हमें प्रूव करनी है Gauss's theorem तो इजीली हम इसी मेथड से प्रूव कर सकते हैं, चाहे वो कैसी भी हो। अब हमने इरेगुलर सरफेस ली है, आप रेगुलर सरफेस ले सकते हैं, आप सिमेट्रिक ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने सिमेट्रिक नहीं लिए, यहाँ पे इरेगुलर यानी कि अनसिमेट्रिक, अ, सरफेस हमने यूज की है, ठीक है। Next, deduction of Coulomb's law from Gauss theorem. Gauss theorem की हेल्प से कूलम्स लॉ को कैसे प्रूव करेंगे, बहुत ही ईजी है। तो, अ, Gauss's theorem हमें पता है, गॉस से हमें पता है कि E डॉट डी एस यानी कि फाई इज इक्वल होता है closed integral E dot D S and which is equal to Q upon epsilon naught. अब सिंस ये दोनों क्या है, सेम डायरेक्शन में है, यहाँ पे हमने एक सरफेस ले लिया, मतलब एक गोला ले लिया, स्फीयर, सेंटर में रखा हुआ है चार्ज, ये दोनों सेम डायरेक्शन में होंगे, surface area and, uh, electric field, तो इनके बीच का एंगल कितना हो गया, जीरो। तो थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ज़ीरो यानी कि cos zero is equal to one. तो ये हो जाएगा अपने पास E dot S is equal to Q upon epsilon naught, और S is equal to हो गया यहाँ पे गोले के लिए या स्फीयर के लिए फोर पाई आर स्क्वायर। तो यहाँ पे अपने को मिल जाएगा E is equal to Q upon four pi epsilon naught R square. यही E की वैल्यू अगर हम F is equal to Q E यहाँ पे अप्लाई कर दें तो मिलेगा हमें Q not E लिख दें तो Q naught and Q upon four pi epsilon naught R square. तो ये F की वैल्यू आ गई। यही क्या है, कूलम्ब लॉ है, कूलम्ब्स लॉ है। तो ये कूलम्ब्स लॉ यहाँ से इजीली प्रूफ हो गया, कुछ आपको करने की जरूरत नहीं पड़ी, कुछ आपको ज़्यादा माथा पच्ची करने की जरूरत नहीं पड़ी, आसानी से आपने कूलम्ब्स लॉ यहाँ पे प्रूफ कर लिया। ठीक है, बहुत ईजी है, राइट। तो जब भी आता है, दो नंबर का क्वेश्चन आता है ये board में, तो deduction of Coulomb's law from Gauss theorem आपको प्रूफ करना हो तो आप ऐसे ही यहाँ पे प्रूफ कर सकते हैं। इसके बाद आती है एप्लीकेशंस क्या क्या हैं Gauss's theorem की। तो Gauss's theorem की बहुत सारी एप्लीकेशंस है। एक हमें लीनियर वायर गिवन है जिसकी वजह से हमें Electric फील्ड फाइंड करना है उससे कुछ डिस्टेंस पर, तो हम कैसे फाइंड करेंगे। सरफेस एक स्फेरिकल शेल है, उससे में उसके सेंटर पर या उसके बाहर Electric फील्ड फाइंड करना है, कैसे फाइंड करेंगे। तो ये बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जिसको हमें कवर करना है इसमें। तो देखते हैं हम किस तरीके से Gauss's theorem की एप्लीकेशंस को हम फाइंड करते हैं, सॉल्व करते हैं। ठीक है। So the first application of Gauss theorem is uh, electric field intensity due to an elect, uh, infinitely long straight charged wire. तो हमें क्या करना है, Electric फील्ड की इंटेंसिटी फाइंड करनी है एक infinitely long straight charged wire की वजह से। तो वो निकालने के लिए हम क्या करते हैं, एक infinitely long wire long wire ले लिया। देख लो यहाँ पे इसकी प्लस इनफाइनाइट तक लेंथ इधर है और माइनस इनफाइनाइट तक लेंथ इधर है, तो यानी कि बहुत लंबी दूरी तक ये फैला हुआ है, अनंत तक ये फैला हुआ है, ये हम मान लेंगे, और इस पर पॉजिटिव चार्ज है। ठीक है, तो इसकी वजह से अगर मुझे किसी पॉइंट पर Electric फील्ड फाइंड करना है तो वो निकालने के लिए हम क्या करेंगे, कौन सी टेक्निक यूज करेंगे, कौन सा मेथड यूज करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक गाउसियन सरफेस लेना पड़ेगा। जो यहाँ पे दिख रहा है ये ग्रीन कलर का, ये एक गाउसियन सरफेस है। कौन सा सरफेस है, गाउसियन सरफेस। तो गाउसियन सरफेस आप लिख सकते हैं डेफिनेशन इसकी। तो ये यहाँ पे आपको दिख रहा होगा Gaussian surface is a closed surface around a charge distribution such that a electric field intensity has a singly fixed value at every point on the surface. तो इस, ये इसकी डेफिनेशन है, आप नोट कर लीजिएगा। Gaussian surface is a closed surface around a charged distribution. तो गाउसियन सरफेस किसी भी एक चार्ज्ड डिस्ट्रीब्यूशन के अराउंड एक क्लोज सरफेस होती है जिसमें Electric फील्ड इंटेंसिटी जो होती है सिंगली फिक्स्ड होती है हर एक पॉइंट पर, सरफेस के हर एक पॉइंट पर जो Electric फील्ड इंटेंसिटी होती है वो क्लोजली क्या होती है, फिक्स होती है। ओके, तो ये आप नोट कर लेंगे डेफिनेशन। आई होप कि ये आपको क्लियर हो गया होगा, नोट कर लीजिएगा।
ओके, आते हैं अपने डेरिवेशन पर। तो from Gauss law we know that phi is equal to कितना होता है, Q upon epsilon naught and which is equal to closed surface, uh, surface integral या closed integral E dot D S, इसके इक्वल होता है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इस सरफेस पर देखिए, इस जो हमने सिलेंड्रिकल सरफेस एज्यूम की है, गाउसियन सरफेस ली है, सिलेंड्रिकल गाउसियन सरफेस आपको यहाँ पे लेनी पड़ेगी। तो इसके थ्री जो फेसेस है उन फेसेस पर देखते हैं कि सरफेस एरिया किधर होगा। तो फर्स्ट यहाँ पे ए लिया, ए की जो, ए का जो सरफेस एरिया है वो इस तरफ है और Electric फील्ड की डायरेक्शन किस तरफ होगी, इस तरफ होगी, यानी कि सरफेस एरिया इस तरफ है और Electric फील्ड नीचे की ओर है, ठीक है। सरफेस एरिया इस तरफ, Electric फील्ड नीचे की ओर, मतलब दोनों के बीच का एंगल कितना है, 90 डिग्री है। ऐसे ही यहाँ पर देखिए, इस वाले सरफेस पर भी जो सरफेस एरिया है वो इधर की तरफ है, इस तरफ, और Electric फील्ड नीचे की तरफ है, तो दोनों के बीच का एंगल कितना 90 डिग्री है। तब हम क्या करेंगे, ये जो इसका एक पूरा कर्व्ड सरफेस है, जैसे ये है तो इसका कर्व्ड सरफेस एक ही है, बाकी ये जो अपर एंड बॉटम सरफेस है ये अलग-अलग है। तो अपर एंड बॉटम सरफेस इसकी अलग-अलग है, लेकिन इसका क्लोज्ड सरफेस जो ये क्रॉस सेक्शनल जिसको कर्व्ड सरफेस बोलेंगे, सॉरी क्लोज्ड कर्व्ड सरफेस इसका क्या है, एक है, सिंगल है। कहीं पे भी हम क्या ले लेंगे, ये पॉइंट सी लिया, सरफेस सी, इससे जो डायरेक्शन है Electric फील्ड की वो इधर है और इसके जो, अ, area vector की डायरेक्शन है वो भी इस तरफ है। तो यानी कि दोनों के बीच का एंगल कितना होगा, 90 डिग्री, ओ सॉरी 0 degree, theta is equal to 0। तो अब यहाँ पे हमने तीनों के वजह से जो, अ, फ्लक्स है वो यहाँ पे नोट कर लिया। तो फाई टोटल जो होगा flux phi, phi net is equal to कितना होगा, अ, surface integral E dot D S is equal to surface integral due to A, A D S cos 90 plus B integral B, uh, E D S cos 90 plus, uh, closed integral C at C, uh, E D S cos 0। Cos 0 की वैल्यू 1 होती है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा ई इंटीग्रेशन डी एस। और ये क्या हमने लिया है, ये जो सरफेस हमने ली है ये आपको दिख रही होगी कि हमने सिलेंड्रिकल सरफेस लिया है। तो सिलेंड्रिकल सरफेस के लिए हम जो यूज करेंगे वो यहाँ पे देख लेना, ये जो लिखा हुआ है ना two pi R L, two pi R L जो है वो यहाँ पे क्या है, इसके एरिया को शो कर रहा है। तो टू पाई आर एल या टू पाई आर एच लेते हैं, तो एल हमने यहाँ पे लेंथ ली है इसकी, टू पाई आर एल क्या है, इसका एरिया है। तो यहाँ पे हमने जो लिखा है ये है इसका two pi R L area, तो ये हो जाएगा phi is equal to E into two pi R L, तो ये हमने लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद हम इसको कंपेयर कराएंगे किससे, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट से, तो हमें कि-, कितना मिलेगा, देखो ये जो मिला हुआ है यहाँ पे, ये जो वैल्यू थी ये क्या थी, E into two pi R L. अब E into two pi R L किसके इक्वल है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट के इक्वल है। So we can write, can we write, यहाँ पे आप देखिएगा Q, Q upon epsilon naught है, तो क्यू जो होता है वो किसके इक्वल होता है, लैम्डा इंटू एल। लैम्डा मैंने आपको बताया था फर्स्ट लेक्चर में, आपको याद होगा लीनियर चार्ज डेंसिटी जो कि होता है क्यू अपॉन एल के इक्वल। तो क्यू अपॉन एल के इक्वल होता है तो लैम्डा एल हो गया क्यू के इक्वल। तो हमने यहाँ पे क्यू की जगह लैम्डा एल वैल्यू पुट कर दी, तो lambda L upon epsilon naught हो गया ये।
इसको कंपेयर करेंगे E into two pi R L is equal to lambda L upon epsilon naught. तो यहाँ पे ई की वैल्यू निकल के आएगी one upon two pi epsilon naught lambda upon R. अगर हम टू से ऊपर मल्टीप्लाई और टू से नीचे मल्टीप्लाई कर दें, यानी कि डिनोमिनेटर और नोमिनेटर दोनों में, न्यूमरेटर दोनों में मल्टीप्लाई करें, तो क्या हो जाएगा, E is equal to one upon four pi epsilon naught two epsilon, two lambda upon R. ये जो वैल्यू मिल रही है आपको, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू है, वैल्यू है किसी एक अनंत लंबाई के एक चालक तार की वजह से, यानी कि इनफाइनाइट लेंथ के एक कंडक्टर वायर की वजह से। तो वेक्टर फॉर्म में अगर हम इसको रिप्रेजेंट करें तो ई वेक्टर इज इक्वल हो जाएगा one upon four pi epsilon naught two lambda upon R and R cap. So the direction of the electric field intensity is radially outward from the posi-, uh, positive line charge. From, uh, for negative line charge, negative line charge के लिए अगर हम देखेंगे तो it will be radially inward. Positive line charge के लिए देखेंगे तो ये रेडियली आउटवर्ड होगा, और नेगेटिव लाइन चार्ज के लिए देखेंगे तो वो नेगेटिवली इनवर्ड होगा, radially inward. Okay, so note कर लीजिएगा ये पॉइंट कि electric field intensity is independent of the size of the Gaussian surface. Gaussian surface का साइज आप कुछ भी ले लीजिए, उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लेंथ नहीं आ रही है, ठीक है। So, uh, the, uh, it depends only on the distance of the point of consideration, that is the Gaussian surface should contain the point of consideration. तो Gaussian surface उस पॉइंट को लेकर चलनी चाहिए या उस पॉइंट से होकर जानी चाहिए जिस पॉइंट पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है। ओके, नेक्स्ट जो इसकी एप्लीकेशन है वो है electric field intensity due to infinitely long thin plane sheet of charge. एक प्लेन शीट हमने ले ली जो कि चार्ज्ड प्लेन शीट है, उसकी वजह से अगर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है किसी सरफेस पर तो हम देखेंगे कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है। तो ये एक शीट ली है, ये जो आपको स्काई ब्लू कलर की दिख रही है, इस पे पॉजिटिव चार्ज है, तो ये क्या है, चार्ज्ड शीट है जिस पर पॉजिटिव चार्ज हमने लिया है। तो इसके, इससे कुछ दूरी पर अगर हमें किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है तो वहां पे हमें एक गाउसियन सरफेस लेना पड़ेगा। तो हम अगेन कौन सा गाउसियन सरफेस लेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये बना हुआ है सिलेंड्रिकल। तो हमने सिलेंड्रिकल गाउसियन सरफेस लिया है। सिलेंड्रिकल गाउसियन सरफेस लेने का फायदा ये है कि वहां पे हम उसके दोनों एंड पर भी देख सकते हैं एरिया क्या है, और उसके कर्व्ड सरफेस पर भी एरिया देख सकते हैं, तो ये एक फायदा है, ठीक है। तो हमने एक सिलेंड्रिकल गाउसियन सरफेस ले ली। गॉस लॉ से हमें पता है फाई इज इक्वल टू कितना होता है, Q upon epsilon naught and which is equal to surface integral E dot D S. अब इसमें भी हम क्या करेंगे, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड हमें देखना है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इधर की तरफ अगर लेफ्ट राइट साइड में देखेंगे तो इधर होगी, लेफ्ट साइड में देखेंगे तो इधर होगी। तो ये है बेसिकली, अगर आपको समझना है तो कुछ इस तरीके से आप समझ सकते हो कि ये हमारे पास एक सरफेस है, इस पर पूरे पर चार्ज है, ठीक है, इस पर पूरे पर क्या है, चार्ज है। तो यहाँ से अगर इसकी सरफेस देखेंगे, इस तरफ ये पॉजिटिव है, इस तरफ भी पॉजिटिव चार्ज है, तो यहाँ से पॉजिटिव से इधर की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, पॉजिटिव से इधर की तरफ भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, इधर की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड होगा और इधर की तरफ भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। इधर वाले की वजह से इधर डायरेक्शन होगी इलेक्ट्रिक फील्ड की, इधर वाली सरफेस की वजह से इधर डायरेक्शन होगी इलेक्ट्रिक फील्ड की। ओके, तो उम्मीद है कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो दोनों तरफ इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है। अब यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये जो सरफेस हमने ली है ए, तो इसमें क्या है कि ई और डी एस दोनों सेम डायरेक्शन में, theta is equal to zero. यहाँ पे ये जो सरफेस ली है दोनों सेम डायरेक्शन में, theta is equal to zero. ये कर्व्ड सरफेस ली है, यहाँ पे theta is equal to ninety. तीनों को ऐड करेंगे जैसे हमने पहले किया था, तो यहाँ पे इन दोनों की वजह से तो इलेक्ट्रिक फील्ड, अ, अ, गाउस, अ, फ्लक्स मिलेगा, बट इसकी वजह से कोई भी फ्लक्स मिलेगा, यानी कि ये जीरो हो गया। तो यहाँ पे कितना मिलेगा, ये मिला two E integration D S, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे ये दिख रही होगी वैल्यू, यहाँ पे आपको ये क्या लिखा हुआ है, two E into D S, यानी कि पाई आर स्क्वायर। हमने डी एस जो है वो क्या ले लिया, पाई आर स्क्वायर ले लिया। पाई आर स्क्वायर क्यों लिया होगा, इसके पीछे रीजन क्या है, क्योंकि इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया होगा ना, अ, दोनों सिरे वाला जो एंड पॉइंट होंगे वो क्या होंगे, सर्कुलर होंगे, तो वो कितने हो जाएंगे, पाई आर स्क्वायर के इक्वल हो जाएंगे। तो ये हो जाएगा यहाँ पे pi r square, two E into pi r square. तो हम इसको ले सकते हैं क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, क्योंकि इस क्यू यहाँ, यहाँ पे क्या है, सिग्मा ए, ठीक है, के इक्वल होगा, क्योंकि इसका सरफेस है शीट का, तो हम यहाँ पे सरफेस, अ, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन लेंगे। तो ये हो जाएगा, सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन को या सरफेस चार्ज, अ, डेंसिटी को, तो ये हो जाएगा sigma is equal to Q upon A, यानी कि Q is equal to sigma A. तो ये ए इज इक्वल टू हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, तो sigma into pi r square. तो ये हो गया Q upon epsilon naught is equal to sigma upon, uh, sigma into pi r square upon epsilon naught, ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब two E into pi r square is equal to कितना हो गया, sigma pi r square upon epsilon naught, या फिर ई इज इक्वल टू हो गया sigma upon two epsilon naught. तो वेक्टर फॉर्म में अगर लिखेंगे तो ई वेक्टर इज इक्वल टू हो गया sigma upon two epsilon naught into I cap. Okay, तो ये इंपॉर्टेंट है, सिंगल शीट अगर है तो उसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो इतना होगा। तो the direction of electric field intensity is normal to the plane and away from the positive charge distribution. Positive charge से दूर की ओर होगा और नॉर्मल टू द प्लेन होगा। And for negative charge distribution it will be towards the plane, ये जो होगा वो टुवर्ड्स द प्लेन होगा। नोट कर लेंगे, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Electric point, uh, electric field intensity is independent of the size of the Gaussian surface cons-, uh, constructed. जो भी हमने गाउसियन सरफेस लिया है इस, uh, सिलेंड्रिकल, उसके साइज पर ये डिपेंड नहीं करेगा। And neither depends on the distance of the point considered, uh, consideration nor the radius of the cylindrical surface. ठीक है, ना तो इसकी रेडियस पर ना ही इसके डिस्टेंस पर। ठीक है, so if the point, uh, plane sheet is thick, अगर प्लेन शीट थिक है then the charge distribution will be available on the both side, so the charge enclosed within the Gaussian surface will be twice as before, so therefore the field will be twice. तो फील्ड कितना हो जाएगा, E is equal to sigma upon epsilon naught. Got it? तो अगर ये थिक शीट है, इसकी थिकनेस है कुछ, तो दोनों सरफेस पर इसके, अ, क्या होगा, चार्ज होगा, सेम चार्ज होगा, जिसकी वजह से अगर हम निकालेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड ट्वाइस हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो E इज इक्वल हो जाएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो this is also important point for you, note कर लेना। नाउ ये हम देखते हैं electric field intensity due to two parallel infinitely long, uh, thin plane sheet of charge. तो हमारे पास दो इनफाइनाइटली लॉन्ग शीट है, ठीक है, और इसकी वजह से हमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है। दोनों पर सेम चार्ज हमने ले लिया है, सिग्मा वन एंड सिग्मा टू इसकी चार्ज डेंसिटीज है। तो अब क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी आपको डायरेक्शन ध्यान रखनी है, पहले मेन क्या है, डायरेक्शन है। इसकी वजह से बाहर की तरफ रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन होगी ये, इसकी वजह से ये वन पहली शीट ली है हमने, दिस इज सिग्मा वन, तो इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ही होगी, दिस इज सिग्मा टू, तो इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इधर होगी, ठीक है। अब इसकी वजह से अगर हम पहली प्लेट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड देखेंगे तो सेम डायरेक्शन में हो गई, पहली और दूसरी प्लेट की वजह से सेम डायरेक्शन होगी आउटवर्ड, बाहर की तरफ आउटसाइड अगर हम देखेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड सेम डायरेक्शन में ही आ रहा है दोनों प्लेट्स की वजह से। अगर अंदर की तरफ देखेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड पहली प्लेट की वजह से इधर होगा, दूसरी प्लेट की वजह से इधर होगा, तो अपोजिट डायरेक्शन में है। तो इसको हम समझते हैं कुछ इस तरीके से। अगर हमें आउटवर्ड डायरेक्शन में निकालना है तो हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो E इज इक्वल हो जाएगा E one plus E two. अगर आउटवर्ड डायरेक्शन आउटसाइड निकालेंगे इन प्लेट्स के आउटसाइड, तो ये हो जाएगा E is equal to E one plus E two, यानी कि sigma one plus sigma two upon two epsilon naught. और अगर अंदर की तरफ निकालेंगे तो ये हो जाएगा E one minus E two, तो इसको हम माइनस करेंगे sigma one minus sigma two. और अगर हम, अ, फिर से अगेन बाहर की तरफ निकालेंगे तो फिर से ऐड करेंगे, तो बाहर की तरफ सेम होगा electric field E is equal to sigma one plus sigma two upon two epsilon naught. अगर ये दोनों इक्वल हैं तो डी हो जाएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। अगर इक्वल नहीं है तो हमें अलग-अलग ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। वैसे इक्वल होंगे तो डायरेक्टली ऐड होके फॉर्मूला आपको मिल जाएगा। नाउ, uh, केस हम यहाँ पे देख लेते हैं। केस वाइज अगर हम इसको स्टडी करेंगे, पहला केस तो हमने लिया था कि अगर सिग्मा की वैल्यू, सिग्मा वन की वैल्यू सिग्मा टू से ज़्यादा है। सेकेंड केस में हमने ले लिया कि सिग्मा वन प्लस में है और सिग्मा टू माइनस में है। तो इसमें क्या होगा कि प्लेट ये वाली माइनस में है, ये वाली, और ये वाली प्लेट क्या होगी, प्लस में होगी। तो आउटसाइड अगर देखेंगे तो ये अपोजिट डायरेक्शन में मिलेगा अपने को इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इलेक्ट्रिक फील्ड अगर अपोजिट डायरेक्शन में मिलेगा तो माइनस हो जाएंगे। ये इनसाइड देखेंगे तो सेम डायरेक्शन में होगा तो प्लस हो जाएंगे। ऐसी आउटसाइड देखेंगे तो अपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए माइनस। तो बाहर की तरफ जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो होगा E one minus E two दोनों में ही, और अंदर की तरफ जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो होगा E one plus E two. तो उसका जस्ट अपोजिट केस लगा देंगे, E one plus E two sigma one plus sigma two upon two epsilon naught inside या between the plates, and outside अगर देखेंगे तो वो हो जाएगा sigma one minus sigma two upon two epsilon naught, ठीक है। ये केस टू हो गया। सेकेंड, अ, थर्ड केस अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो सेम है, मतलब अब यहाँ पे हमने सिग्मा वन और सिग्मा टू नहीं लिया, हमने दोनों इक्वल ले लिए, तो दोनों इक्वल और अपोजिट है, तो उस केस में क्या हो जाएगा, देखो अंदर की तरफ जो इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा वो क्या ऐड हो रहा था E one plus E two, तो इसका मतलब सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट मिल जाएगा हमें इलेक्ट्रिक फील्ड। बाहर की तरफ दोनों इक्वल हो गए तो ये माइनस कर रहे थे, ई वन और E two both are equal, this means E is equal to कितना हो जाएगा जीरो, एंड आउटसाइड यहाँ पे भी क्या हो जाएगा इज इक्वल टू जीरो, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक है। उसके बाद electric field intensity due to uniform charge, this spherical shell, कोई एक स्फेरिकल शेल है, इसकी वजह से अगर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी फाइंड करनी है, तो हम तीन केस अराइज करेंगे, इस सेल के अंदर, इस सेल पर और इसके बाहर। तो पहला हो गया at a point P outside the shell, अगर शेल के बाहर कोई एक पॉइंट है जिस पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक गाउसियन सरफेस लेनी पड़ेगी, क्योंकि हमने स्फेरिकल शेल लिया है तो गाउसियन सरफेस भी कैसी होगी, स्फेरिकल होगी। तो गाउसियन सरफेस जो है वो स्फेरिकल है, ठीक है। तो electric field due to uniformly charged thin spherical sheet at a point outside the shell is such as if the whole charge were constructed, uh, concentrated at the center of the shell. तो हम इस तरीके से एज्यूम करके चलेंगे कि इसका पूरा का पूरा जो चार्ज है वो इसके सेंटर पर फिक्स है। तो P पॉइंट पर आउटसाइड हमें निकालना है अगर इलेक्ट्रिक फील्ड, तो हम क्या करेंगे, गॉस सरफेस, Gauss's theorem का यूज करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक पॉइंट ले लिया P, जिससे रेडियस है इसकी कैपिटल आर और, और सॉरी इसकी रेडियस है अंदर वाले शेल की कैपिटल आर और बाहर वाले की जो रेडियस है वो है स्मॉल आर। तो यहाँ पे जो है वो केस क्या है, capital R small R is greater than capital R. तो phi flux is equal to हो जाएगा Q upon epsilon naught and, uh, ये इक्वल होता है surface integral E dot D S के। Since E and D S are the same direction, are in the same direction, दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो theta is equal to zero. इसका मतलब हो गया हम लिख सकते हैं E dot D S is equal to phi, तो हमें मिल जाएगा E S is equal to Q upon epsilon naught. S की वैल्यू लगाएंगे फोर पाई आर स्क्वायर, क्योंकि इसका जो एरिया है बाहर वाली सरफेस का, इसकी रेडियस है स्मॉल आर, इसीलिए हो जाएगा four pi small R square is equal to Q upon epsilon naught. तो यहाँ से हम वैल्यू निकालेंगे ई की, which is equal to Q upon four pi epsilon naught R square. तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड मिल गया। अगर हमें पता है कि क्यू इज इक्वल टू होता है सिग्मा इंटू ए, तो ए लगाएंगे यहाँ पे फोर पाई और कैपिटल आर स्क्वायर। तो ये जो हमने कैपिटल आर यूज किया वो इसलिए यूज किया है क्योंकि चार्ज जो डिस्ट्रीब्यूट है वो अंदर वाली सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट है, बाहर वाली सरफेस पर तो डिस्ट्रीब्यूट नहीं है। तो हम क्यू की जब वैल्यू निकालेंगे तो वो sigma into four pi capital R square लेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा sigma is equal to capital R square. So ये हो जाएगा E is equal to sigma R square upon epsilon naught R square. So ये वैल्यू मिल जाएगी हमें E is equal to sigma R square, sigma upon epsilon naught R square upon capital small R square, या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं sigma upon epsilon naught R upon small R का होल स्क्वायर। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड निकल के आएगा आउटसाइड द होलो स्फीयर, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड पॉइंट या सेकंड केस हम इसका अराइज करेंगे कि हमें अगर पॉइंट ए जो कि सेल पर ही है, अगर हमें इस पर इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है तो वही गॉस सरफेस, Gauss's theorem से हमें पता है कि closed surface integral is equal to E dot D S is equal to Q upon epsilon naught. तो हम यहाँ पे यूज कर देंगे इसको और ये हो जाएगा E into four pi R square is equal to Q upon epsilon naught and E is equal to हो जाएगा Q upon four pi epsilon naught into capital R square. Capital R square इसीलिए क्योंकि यहाँ पे अब हम सरफेस पर ही निकाल रहे हैं और इसकी रेडियस है कैपिटल आर, तो ये हो जाएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, क्योंकि sigma into sigma is equal to कितना हो गया Q upon four pi epsilon naught R square, four Q upon four pi R square, so this is equal to sigma Q upon four pi और आर स्क्वायर, ये पूरी वैल्यू सिग्मा के इक्वल हो गई, तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट बचा। तो electric field due to uniformly charged thin spherical shell at a point on the sphere surface of the shell is maximum. तो इस केस में क्या होता है, वो मैक्सिमम होता है इलेक्ट्रिक फील्ड। नेक्स्ट लास्ट जो केस uh, है इसका, और इसके बाद हम एंड करेंगे लेक्चर को, तो वो हमें निकालना है इनसाइड द शेल. शेल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड अगर हमें फाइंड करना है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगेन Gauss's theorem का यूज करेंगे, closed integral E dot D S is equal to Q upon epsilon naught. Since E dot D S are the same direction, तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। उसके बाद फिर से हमने phi is equal to E dot D S is equal to Q upon epsilon naught लिखा एंड ये हो जाएगा ई इंटू आर डैश, हमने रेडियस ली है four pi R dash square is equal to Q upon epsilon naught, या फिर क्यू की वैल्यू देखो यहाँ पे जीरो है क्योंकि इसने कोई भी चार्ज को कवर नहीं कर रखा है। अगर हम देखें तो चार्ज पूरा का पूरा सरफेस पर है, अंदर तो कोई चार्ज है नहीं, तो हम ये जब Gauss's theorem यूज करते हैं तो हम लेते हैं एनक्लोज्ड चार्ज। क्या लेते हैं, एनक्लोज्ड चार्ज कितना है, तो एनक्लोज्ड चार्ज यहाँ पर कितना है, शून्य है, यानी कि जीरो है। तो जब एनक्लोज्ड चार्ज यहाँ पर जीरो हो जाएगा तो पूरा का पूरा जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो since Q is equal to zero inside the Gaussian surface, so E is equal to zero, so this property E is equal to zero inside the cavity is used for electrostatic shielding. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग के लिए ये जो प्रॉपर्टी है वो यूज होती है। और ये जो ग्राफ आप देख पा रहे हैं, ये ग्राफ बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, तो आप इसको नोट कर सकते हैं। ये ग्राफ आप बना सकते हैं, electric field and radius R के बीच का ये ग्राफ है। तो ये पहले आप देख पा रहे होंगे, पहले क्या है, ये आर तक इलेक्ट्रिक फील्ड ई रहा और उसके बाद ये घटते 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 और एक लास्ट में ये कंटिन्यूअस हो गया, ठीक है। लास्ट में ये क्या हो जाएगा, कंटिन्यूअस हो जाएगा, ओके, फिक्स हो जाएगा। तो ये इसका ग्राफ है, इसको नोट कर लीजिएगा। और इसी तरीके से हमने इसके तो थ्री और फोर एप्लीकेशंस देखे हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखिएगा अपने। एक और इसका एप्लीकेशन है जो कि सॉलिड स्फीयर के लिए, वो वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के बेसिस पे होगा, तो उसको भी मैं बता दूंगा।
नेक्स्ट लेक्चर में या फिर आ, अलग से मैं एक वीडियो बना के उसका बता दूंगा आपको कि किस तरीके से उसको भी निकालते हैं। फिलहाल ये जो एप्लीकेशन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके Board एग्जाम के लिए और एंट्रेंस एग्जाम के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं neet के लिए, IIT JEE के लिए, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये है। केवल आपको फॉर्मूले याद रखने हैं, board वालों के लिए पूरा डेरिवेशन याद रखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर जो होगा इसका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर, जिसमें हम कैपेसिटेंस और कैपेसिटर्स को कवर करेंगे, वो हम आ, मिलते हैं आ, अगले लेक्चर में, और उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आने वाले हैं। अभी तक वन, टू और थ्री पार्ट जो इलेक्ट्रोस्टैटिक का कवर किया है, इसमें पूरा का पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से लेके और potential एंड Gauss theorem तक का हमने पार्ट कवर कर लिया है। तो इसका एक बार रिवीजन कर लेना, सारे पार्ट देख लेना एक बार गौर से, और फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, वहाँ पे जाके आप मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरी होगी जरूर उसका आपका जो डाउट होगा उसको सॉल्व करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिएगा। Bye and thank you.